अगर आप किसी भी competitive exam की त्यारी कर रहे हैं तो आप अपनी त्यारी एन academy plus से करिए, एन academy की learning app को install करिए, अपना exam choose करिए और इसके बाद get subscription पर करने के बाद आपको referral code की जगा discount code एंटर करना है PMYT, यह discount code एंटर करते हैं आपको maximum discount मिल जाएगा और यह discount code पूरे एन academy पर valid है आप UPC, SSE, Bank, CDS, NDA, State, UGC, IIT, NEET किसी भी exam की अगर आप त्यारी कर रहे है PMYT, यह discount code लगा है आपको maximum discount देखो शुरुआत में time लगे, first question में अगर time लग रहा है कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन जब हम last question पर पोचेंगे ना तब आप खुद देखोगे यह चीज कि आपको उतना time नहीं लग रहा है जितना first question पर लगा था, तो अगर यह लग रहा है कि एक बार में नहीं दिक्कत की ही बात नहीं है, पूरा session अटेंड करो, आपको पता लगेगा कैसे approach करना है और आप quickly इन questions को answer कर पाओगे, हां जी चलो, देखो, अब students क्या करते हैं, कैसे approach करेंगे, सारे sentences को पहले read करेंगे, फिर यह देखेंगे कि यह इसके साथ जुड़ना चाहिए, यह इसके साथ, ऐसी चीज़े करने का, मतलब यह सब करने की कोई नीड़ी है, सबसे पहले आप क्या करो, सबसे पहले आप options पर जाओ अब options में आपको पता है, passage की शुरुवात, या तो आपकी हो सकती है A से, या फिर B से, या फिर C से, या फिर D से, हाँ जी, अब सबसे पहले options को कट करना शुरू कर दो, देखो, but से कभी भी किसी भी sentence की जो है शुरुवात नहीं हो सकती है, clear हुआ, तो यह option कट, चलो, B को देखा, until about two decades ago, becoming careful about sugar was only for diabetics, बिल्कुल सही है, देखते हैं, does, does से भी कभी किसी passage की शुरुवात नहीं हो सकती है, पहले कोई तो statement होगी, जिसको हम conclude करेंगे, तो इस option को भी आप कट कर दीजिए, ठीक है, अब आपके समने दो options बचे हैं, D को हमने read किया, before joining this trend, doctors advise that we all need to find out whether all sugars are harmful, कौन सा trend, हमें नहीं पता है अभी, ठीक है, तो D से भी जो है, शुरुवात तो नहीं हो सकते हैं, तो आपके सामने answer है, समझ में आया, दो sentences को तो हमने read भी नहीं किया, और आपके सामने answer है, ये question इतना difficult नहीं है, जितना आप इसको treat करते हो, चलिए, समझ में आया, अच्छे से, आगे बढ़ते हैं, question number second पे, अब जैसे मैंने आपको बदाया है, पहले options पे, उसके बाद आप sentences पे जाएगा, इस तरीके से आपको approach करना है, हाँ जी, तो question number two आपके सामने है, क्या होना चाहिए, पहले questions, पहले options को approach करो, cut करो options और उसके according up answer find out कीजे, हाँ जी, आपके according क्या answer होना चाहिए, देखो options को approach करो, या तो शुरुवात हो सकती है, A से, या फिर शुरुवात हो सकती है, B से, या फिर C से, अब देखो, ऐसा maximum cases में होता है, अगर दो options आपके same sentence से शुरू हो रहे हो, तो maximum possibility है, कि जो passage की शुरुवात भी C से ही होगी, मैंने कहा है, maximum possibility, इसका मैंने 100% नहीं बोला, तो 80-90% possibility रहती है, बतब above 70%, बट 100 नहीं हो सकता है, कभी-कभी ऐसा नहीं भी हो, बट इसके लिए करो क्या, पहले आप C को ही पढ़ लो, अगर वहाँ पे आपका कोई नाम है, कोई introduction है, तो आप ये चीज़ मान के चल लो, नाम हो गया, ये introduction है की नहीं है, आपको भी पता है, C से शुरू होगा, चलिए A को read करता है फिर B, in those allotted minutes, कौन से allotted minutes हमें नहीं पता है, तो ये से शुरूआत नहीं होगी, cut करो, B को देखा, the play has been divided, अब कौन सा play, ये वला play, तो B अगर आएगा, तो C के बाद ही तो आएगा ना, पहले तो नहीं आ सकता, तो B को भी आपने cut किया, हाँ जी, तो शुरूआत C से होगी, अब C आपका C को आपने read किया हुआ है, C आपका relate किस से कर सकता है, या तो D से relate या फिर A से, A को हमने बढ़ा, A में तो minutes की बात हो रही, D को देखा, this unique collaboration is a tribute to the playwright Girish Karnad, ठीक है, तो यहाँ पे देखो, कौन सा play, ये वला, C, आपका सीधा सीधा relate कर रहा है, D से, this will be the correct answer, हाँ जी, this will be the correct answer, समझ में आया, कैसे approach करना है, चलिए, question number 3 पे जलते हैं, आप ल अपने according attempt कीजिए, और बताइए कि क्या answer होना चाहिए, हाँ जी, हाँ जी, आप लोग अपने according attempt करो question और मुझे बताओ, मतलब अपने माइंड में इचीज फिक्स करो कि क्या answer होना चाहिए, फिर मैं आपको answer solve करना बताऊंगी, उसके according आप अपना score काउंट करना, and session के end में अपना आप score जरूर बताना, कि देखो, आगर मैं आपको बता द ठीक है, तो 20 question हर सेट से, यानि 60 questions है, तो 60 questions में से आप कितना आपका score रहेगा, यह सब लाप मुझे बताएंगे comment section में, फिलाल question number 3 पर focus कीजिए, और अपना जो है answer, सोचिए कि क्या होना चाहिए, हाँ जी, चलो, अब attempt करते हैं question को, देखो, ध्यान से समझना, options चेक करो, सेम चीज, या तो शुरुआत A से है, या B से है, या C से या D से, चलो, अब आपको बस यह find out करना है कि किस से starting और आपके सामने आपका answer होगा, again, but, but से कभी किसी passage की शुरुआत नहीं हो सकती, but आपका conjunction है, जो कि contradiction को show करता है, यानि कि अगर यह contradiction है, तो इससे पहले कोई तो statement होगी, जिसके contradictory statement होनी चाहिए, तो A को आप लोग कट कर दीजिए, यह option बहार, समझ में आया, B को देखा, the original tree is no longer there, कहाँ पे भई, कोई तो जगे पहले बताई गई होगी न, तो B को भी आप लोग कट कर दीजिए, हाँ जी, हमने रीड किया, C को, that spring, that spring grew into a tree and is called mahabodhi tree, कौन सी spring, हमें नहीं पता, D को रीड किया, गौतम बुद्धा attained enlightenment under a people tree इन बोध गया, इन बिहार, यहाँ पे देखो, clear cut introduction है, आपको पता है, starting किस से होगी, D से होगी, this will be the correct answer, हाँ जी, this will be the correct answer, समझ में आया, अब कितनी देर का questions था, देखो मैंने explain किया है, तो time लगा है, बट अगर आप अपने वे में attempt करोगे examination में, तो A के साथ, but को देखत C के साथ, that आपका demonstrative pronoun है, ठीक है, तो यह किसके लिए आता है, demonstrative pronoun यह demonstrative adjective भी आप अगर कहोगे इसको, तो आप मुझे यह बताइए, यह किसके लिए आता है, कोई चीज तो होनी चाहिए, जिसकी तरफ यह इशारा कर सके है, जिसको यह point out कर सके, तो C भी cut, अब B और D में स आप खुद समझ सकते हों कि कौन सा sentence जो है introduction है, खतम बात, D is the correct answer, चलिए, बढ़ते हैं question number fourth पे, बताइए जी, क्या answer होना चाहिए? हाँ जी, आपके according, क्या answer होना चाहिए? चलो आप देखो, बस आप introduction find out करने की कोशिश कर लीजिए, या फिर जैसे इस question की बात की जाए, देखो introduction का मतलब क्या होता है, introduction का मतलब है कोई नाम दिया गया हो, नाम बोले तो कोई noun दी गई हो, पहले अगर noun है, उसके बाद pronoun है, तो आपको भी बताए कि pronoun noun की जगह पे आता है, students बोलते हैं कि मैं यह complete नहीं होते है, फिर grammar की अगर आपको basic knowledge है तो आप इन चीज़ों को relate कर सकते हो, अच्छा जैसे अब यहाँ पर देखो, October 7 है और यहाँ पर October 3 है, तो आप यह तो समझ सकते हो कि पहले कौन सा आएगा, पहले October 3 आएगा, उसके बाद ही तो October 7 आए होता है, अब possibility या तो इसकी है या तो इसकी दो ही options आपके सामने हैं, हाँ जी, possibility या तो इसकी अब आपको यह देखना है कि introduction कौन से में है, जैस आप यह चेक करोगे आपके सामने answer है, तो D को देखा, हमने, he had gone missing on October 3, 1849 and was found a few days later, ठीक है, B को देखा, Edgar Allen Poe was a famous American author, हाँ जी, introduction है कि नहीं है, बिल्कुल, B से आपके शुरुआत होनी चाहिए, this will be the correct answer, ठीक है, चाहे आप वैसे start कर लीजे कि B से शुरुआत है, C से और D से, तब भी आपको मिलेगा introduction इसमें है, तो ये दो options वैसी कट जाएंगे, समझ में आया है, तो आप जैसे भी, जिस भी तरीके स से अप्रोच करो, बिल्कुल लॉजिकल तरीके से, हमने A को रीड किया, नहीं किया, हमने C को रीड किया, नहीं किया, हां जी, समझ में आया, तो मैं आपको explain कर रही हूं, तो वेशक time लग रहा है, बट ऐसा नहीं कि इतना ही time जाके आपको paper में भी लगाना है, बिल्कुल आपकी reading skills पर भी depend करता है, कि आपको read करने में कितना time लगता है, comprehend करने में कितना time लगता है, चलिए, question number fifth पर चलते हैं, आप अपने according answer mark करके रख लीजिए, फिर देखते हैं, वो सही है कि नहीं हाँ जी क्या answer होना चाहिए आपके according देखो, possibility देखते हैं, या तो A से है, या C से है, या D से है, आपको भी पता है कि maximum possibility C से होनी चाहिए, फिर भी A को देखा, अच्छा, despite this, अच्छा, यहां से मैं आपको एक grammar का concept बता देती हूँ, यह actual examination में जो है, question आया हुआ है, despite, despite के साथ कभी भी आप off का use नहीं करोगे, despite का मतलब ही होता है, in spite of, तो in spite के साथ आप off का use करते हो, और in spite of is equal to despite, तो इसके साथ दुबारा off लगाने के जरूरत नहीं है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, के बावजूद, हां जी, इस का मतलब होगा आपका के बावजूद तो यहां पर आप एक चीज देखो कि despite से शुरुवात तो नहीं हो सकते हैं आप इसको कट कीजे पहले कोई statement होगी उस चीज के बावजूद भी ऐसा समझ में आ रही है मेरी बात तो A से शुरुवात तो होगी निकट कर दो C को B को देख of the film ही कौन तो C से शुरुवात होगी अब C आपका या तो रिलेट करेगा D से या फिर रिलेट करेगा A से हां जी यही possibility है C आपका या तो A से या फिर D से तो देखो despite this he was very good at delegating work एक तो पहले बात की में पूरी फिल्म उसकी होती है इसके बावजूद भी delegating work में वो बहु करेक्ट आंसर अच्छा मुझे एक बात बताओ अगर आपको फिर भी डाउट लगे तो आप यह देखो A और D को read करना delegating work even after delegation तो पहले delegating work होगा उसके बाद ही तो उसके बाद की बात होगी ना तो A के बाद आना चाहिए D समझ में आया चलो आगे बढ़ते हैं question number 6 पे question आ आपने according बताईए approach कैसे करना है मैं आपको सिखा चुकी हूँ चलिए question number 6 पे आपके सामने है आपके according क्या होना चाहिए आपके बात है झाल झाल हाँ जी question number 6 की अगर बात की जाए तो किस तरीकी से आप एप प्रूच करोगी देखो same method है पहले आप options को देखिए A, B और C यही possibility है maximum है C की तो C को ही पहले read किया a question often asked by us in India is whether we will get timely health care in an emergency ओके ठेक है अब हमने A को देखा therefore therefore आपका एक तरीके से conclusion के लिए आता है तो A से शुरुआत तो नहीं होगी इस option को कट कर दीजिए B को read किया A cardiac arrest as is well known needs revival within 4 minutes possibility है दोनों से ही possibility है कोई दिकत की बात नहीं अब आपको पेर बना के देखना है कि कैसा पेर किससे बनेगा चलिए देखते है हाँ जी देखो यहाँ पे देखो within 4 minutes उसको revival चाहिए within 4 minutes यहाँ पे अब देखना A therefore an advanced ambulance needs to reach the patient immediately समझ में आया B आपका relate किससे कर रहा है A से तो यहाँ पे देख लो this will be the correct answer हाँ जी this will be the correct answer कोई भी आप एक pair बना लो और उससे आपका answer सामने आ जाएगा इतने questions में इस question में आपको pairing करने की need थी otherwise pairing करने की need भी नहीं थी और यह आपके mains के questions है तो अव्यस्सी बात है प्री का level इन से कुछ ना कुछ कम ही होगा चलिए question number 7 पे चलते है बताना क्या answer होना चाहिए हाँ जी क्या answer होना चाहिए बताना क्या चाहिए जीसे कने को शेता है गताना क्या सक्ट की違ा mooi अथे यह यह आताना क्या जीसे कि ओुमार्ण क्या टार और दुमार्ग क्या यह ऑ는ा क्या क्या corrections चलो question को approach करते हैं, देखो, 7th question आपके सामने है, सबसे पहले आपको करना क्या है, options चेक करो, या तो शुरुवात है B से, या फिर C से, या फिर D से, हाँ जी, यही possibility है, maximum है C की, आपको भी, ये चीज अब तक समझ आई होगी, चलो, फिर भी देखते हैं, read करेंगे, Louis Armstrong was a famous jazz musician, हाँ जी, नेम आ गया, आप सभी में देख सकते हैं, his, he, he, अब नेम है, उसके बाद ही तो मतलब pronoun आएगा न, तो C से शुरुवात है, fixed है, ये चीज, दो options कट, C आपका relate भी B से करेगा, ये बी चीज fixed है क्योंकि दोनों ही options में, हाँ जी, तो C आपका B से relate कर दिय है कि as a child, he always landed in trouble, अब आपको बस A और D का ये देखने है कि chronology देखनी होगी, तो देखो, once he found a pistol and fired it in the street, unfortunately, this resulted in his going to jail, obviously बात है पहले, pistol और fire करेगा, तभी तो jail जाने की बात होगी, तो D आपका relate करेगा A से, ठीक है, तो this will be the correct answer, हाँ जी, this will be the correct answer, समझ में आया, इस तरीके से आप questions को approach करो, maximum possibility है कि आप उस चीज़ को accurately answer कर दोगे, चले एक चलते हैं, question number 8 पर, आपके सामने question है, हाँ जी, question number 8 आपके सामने है, आप अपने according बताईए, attempt करने की कोशिश कीजिए, फिर हम देखते हैं कि कैसे approach करना है, अगर आपको इस class का revision करना हो, तो 2x की speed पर कर लेना, या accordingly जैसे जितना आप समझ सको, झाल आपके सामने हैं, कर दोगर हैं? झाल झाल अटेम्ट कीजिए उसके बाद हम देखेंगे कि क्या correct answer होना चाहिए हाँ जी चलो देखते हैं तो देखो या तो शुरुवात हो सकती है C से या फिर D से अच्छा आपको भी पता है the maximum possibility C से है फिर भी विल चेक हां जी तो देखो C को रीड किया according to Gautam Bhatia a leading architect we need to bring about a radical change in our model of housing okay बहुत जादा possibility है D का देखा sadly nearly 70 years later after a hundredfold increase in city population density and land value we still persist on the same outdated outmoded model ठीक है समझ में आया तो देखो एक simple सी बात है पहले ये बोल रहा है कि change करने की जरूरत है उसके बाद ही तो reason देगा कि क्यों तो D से शुरुवात नहीं होगी इस option को cut करो अब आपको बस ये देखना है कि C relate किस से करेगा हां जी C आपका जो है relate किस से कर रहा है यहाँ पर देखना He states that in early 1950s a house in most cities relied on the bungalow model अब एक बात को आप समझना पहले आपका B आया है उसके बाद ही तो D आएगा पहले 1950s की बात होगी और उसके बाद यह बोलेगा कि nearly 70 years later समझ में आया तो B के बाद ही तुरंत बाद हो या ना हो यह चीज़ नहीं बट इसके बाद ही होना चाहिए तो इस option को आप कट कर दीजिए इस option को भी कट कर दीजिए This will be the correct answer हां जी This will be the correct answer B के बाद D समझ में आया चलो आगे बढ़ते हैं question number 9 पर आपके according आप attempt कीजिए कि क्या होना चाहिए फिर मैं आपको बताती हूँ हूँ हाँ जी क्या आंसर होना चाहिए देखो नाइन्थ क्वेस्चन की अगर बात की जाए तो शुरुआत आपकी A, C और D यही पॉसिबिलिटी है मैक्सिमम चांस है सी के बट विल रीड ठीक है देखो दिस रेकॉर्ड ओफ this record of migration is one of the greatest natural events on earth, this कौन सा हमें नहीं पता है, ठीक है तो A को आप कट कर दीजिए मैक्सिमम चांस इस A के थे बट A आपका शुरू में ही कट हो गया, C को देखा the migration of the monarch butterfly is an amazing phenomenon, तो यहां पे देखा C में introduction है D को रीड किया, they travel over 3000 miles to reach their winter habitat in Mexico, they कौन यह, तो D से भी शुरूआत तो नहीं हो सकते है, this will be the correct answer, अच्छा जैसे मैंने आपको कहा था maximum possibilities है, बट 100% नहीं है, तो यह वो exception था, हाँ जी, यह वो exception था, जहां पे दो options, एसे होने के बाद भी जो answer है, वो आपका C से, और यह option, यह इस तरह वाले question बहुत simple रहते हैं, क्योंकि आपने एक यह चीज़ देखा, तो confusing option तो खतम, अब आपको बस introduction देखना है, बात खतम, चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 10 पे, क्या होना चाहिए, answer आप मुझे 10th question आपके सामने है, आपके according क्या answer होना चाहिए, हाँ जी आपके सामने हैं, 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 आपके सामने झालो, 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 को question number 10 कि अब बात की जाये, को शुरुआत, या तो हो सकती है, C से या फर D से, हाँ, आपको ये पता लगे कि C आब टमे से, तो आपको दो options cut हो जाएंगे, includes a leading NGO of India, runs a clothes for work scheme, and gives clothes and beautiful items in exchange for work done, झालो थीक है, बहुत possibility है, recently as a part of this game, कौन सी scheme? ये, work scheme जिसमें आपको काम के बदले clothes मिलते हैं ठीक है An old lady in Madhya Pradesh village was given a pair of slippers तो D से शुरुवात तो नहीं है इसको cut कर दो दो options को C अभी या तो A से relate करेगा या फिर D से relate करेगा हाँ जी क्या होना चे फिर आपके according A को read किया As soon as she was given the slippers अब यहाँ पे पहले slippers दी गई है उसके बाद ही तो कोई step लिया जाएगा तो D के बाद आना चाहिए A अगर D के बाद है तो C से तो A relate नहीं करेगा तो C आपका relate करेगा D से and this will be the correct answer हाँ जी समझ में आया इस तरीके से अपरोच करोगे maximum possibility है कि आप लोग accurately उस question को answer कर दो अच्छा यहाँ पे एक चीज समझना क्या यहाँ पे spelling girl लिख दी गई है क्या यह होनी चाहिए spelling तो देखो दो चीज़े होती है इसको हम बोलते है cloth the की sound और इसको बोलते है cloth the की sound difference है यह होते है आपके stitch जो कपड़े होते है ठीक है और इसको बोला जाते है unstitched जो कपड़े का piece of cloth होता है उसको बोलते है ठीक है reference है यह होंगे आपके सिले सिलाए और यह just piece of cloth समझ में आया आगी बढ़ते है question number 11 पे question आपके सामने है बताए क्या answer होना चाहिए आपके according क्या answer होना चाहिए आपके सामने है attempt करना अच्छा ऐसे नहीं करना है कि जस इस वीडियो को बिना pen और notebook के देख लिया ऐसा नहीं करना है proper आप अपना pen notebook लेके बैठो relate करो क्योंकि आपके पास actual examination में भी rough paper तो होता ही है pair बनाओ जैसे भी आप लोग attempt करते हो उस तरीके से करो कम से कम time में answer निकालो झालो question number 11 की अगर बात की जाए तो देखो शुरुवात A से possible है B से और C से और D से हाँ जी बस अब आपको introduction देखना है कि कौन से sentence में और आपके सामने आपका answer होगा clear हुआ भी देखो these tribes believe that they can communicate with the dead ancestors only through this language कौन सी tribe और कौन सी language again समझ में आया cut करो today linguists call such a language an isolated language कौन सी language की बात हो रही है आपको नहीं पता इसको भी cut करो दो options आपके cut हो चुके है C को read किया Zuni is a language अच्छा इस language की बात हो रही है spoken only by Zuni tribes और ये tribes C आपका clear cut introduction है this will be the correct answer अगर आपको doubt है तो आप D को read कर लीजिए it is remarkable that these tribes ये वाली have been able to preserve their language कौन सी ये वाली तो introduction आपका C में है D को read भी नहीं करना पड़ा और वैसे भी read नहीं भी कर अप एक एक sentence को read नहीं भी कर होगे तो भी आपको अगर आप overall देखते हो तो C में आपको introduction देख जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं question number 12 आपके सामने है क्या answer होना चाहिए आप अपने according question answer mark कीजिए उसके बाद मैं बताती हूँ पूरी वीडियो को सब लोग sincerely attempt करना और आप देखोगे इन 60 questions के बाद ही आपको confidence भी boost होगा और आपका score भी improve होगा और जैसे जैसे question number आगे बढ़ते जाएंगे आप लोग और अच्छे से attempt भी कर पाऊगे हाँ जी question number 12 की अगर बात की जाए तो देखो शुरुवात A, D और C ठीक है maximum chance D के बट विल C अच्छा पहले आपको दिख जाए ना pronounce तो उसको ये मान के ही मत चला करो किससे शुरुवात होगी कहीं ना कहीं कोई और introduction definitely होगा C को देखा दे further advice further advice से शुरुवात तो नहीं हो सकती है आप एक चीज समझो further का मतलब क्या है further का मतलब होता है next अब पहले कोई चीज है उसी के तो next कोई चीज होगी समझ में आया तो C को cut कर दीजिए D को देखा minimalist believe that clutter causes a lot of stress and waste precious space हाँ जी possibility है we'll see अब यहाँ पे देखो they also believe एक पहला believe दूसरा they also believe that one must not hold on to hold on to things if one doesn't use them and love them anymore उसके बाद देखना उसके बाद आना चाहिए आपका C दे further advice ठीक है तो this will be the correct answer this will be the correct order चलिए आगे बढ़ते हैं question number 13 पे अपने according आप बताईए कि क्या answer होना चाहिए then we'll check चाहिए бुटष favorites Lord झाटे हैं è झाजा है भड़क झाल आपपकि क्या answer है पैजा हैं get हाँ जी attempt कीजी अपने according फिर हम चेक करते हैं कि क्या answer होना चाहिए कर 20 चकाहिए किजी अचू है तर्बीक इसमी एम जी जाँ को सुन हाँ झाक आ हुआ सुन है ए semua philosoph looking देखो, 13th question की अगर बात की जाए तो आपके जो शुरुवात है वो या तो A से या B से या फिर D से ही हो सकती है clear है इतना? अब देखते हैं A को read हिया Its chief feature is that किसका? हमें नहीं पता It एक pronoun है, pronoun किसी noun के लिए तो आएगा ना? चलो, इसको छोड़ो B को देखा, a hood unit is a kind of detective story made famous by Agatha Christie possibility है बहुत ही ज्यादा D को देखा, as the reader goes along, he or she takes notes of the clues, reduces and tries to identify the criminal before climax यहाँ पर introduction है, story का नाम है, किसके द्वारा famous की गई है तो B से introduction होगा आपका, B अब या तो A से relate करेगा या फिर D से अब A को भी हमने देखा है, its chief feature is that reader is given the opportunity to play along देखो, यह story है और इसका chief feature तो B आपका सीधा सीधा A से relate करेगा and this will be the correct answer हाँ जी समझ में आया this will be the correct answer, clear हुआ आगी बढ़ते हैं, question number 14 था आपके सामने है अब अपने according attempt कीजिए, then we'll see देखो, 14th question को ध्यान से observe करोगे आपको read करने की ज़रूरत नहीं है पूरा-पूरा बट आप मोटे-मोटे भी अगर तोर पे देखोगे तो B में सीधा-सीधा introduction देख रहा है यह हो गया नाम, ठीक है, यह हो गया writer का नाम तो B से अगर आपका introduction है, दो options को अगट कर दो अब B आपका, या तो D से relate करेगा, या C से अब आप read कर लीजिए, he ends up making a delightful nuisance for himself या फिर the story is about a tiger who pops by for T obvious सी बात है, B आपका D से relate करेगा the tiger who came to T, यहाँ पे तो B अगर आपका D से relate कर रहा है, तो this will be the correct answer option number 3 is the correct answer, समझ में आया, अब A को तो read करने की भी हमें need नहीं पड़ी है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया मैंने explain किया है, तो ज्यादा time लगेगा, otherwise examination में इतना time नहीं लगना चाहिए, question number 15 पे चलते हैं, बताइए क्या answer होगा हाँ जी, question number 15 पे आपके सामने है, अब अपने according बताइए कि क्या answer होना चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए question को observe करते हैं, possibility या तो A से है या C से या D से, हाँ जी, यही possibilities है, maximum है D की, देखते हैं, while writing a story और a novel, the setting is very important, हाँ जी, C को देखा first of all, अच्छा कोई तो step होगा जिसका first of all बताया जाए, कोई दिक्कत नहीं है, A को देखा further more, पहले कोई चीज होनी चाहिए उसी के बाद की तो बात होगी, तो A से तो शुरुआत होने से रही, तो देखो, जब अब story को लिखते हैं, तो setting बहुत important है, first of all, make it as specific as possible, तो D आपका, D से शुरुआत है, और D आपका relate करेगा C से, तो this will be the correct answer, हाँ जी, this will be the correct answer, समझ में आया, आगे बढ़ते हैं, question number 16 आपके सामने है, बताईए, आप अपने according solve कीजिए, फिर मैं बताती हूँ कैसे answer होगा, जैसे-जैसे questions आगे बढ़ेंगे, वैसे-वैसे speed बढ़ती जाएगी, हाँ जी, जैसे-जैसे, questions बढ़ेंगे, हम speed increase करते रहेंगे, क्योंकि sentence rearrangement को लेके बहुत जादा queries आती हैं, कि मैं कैसे solve करना है, कैसे attempt करें, समझ में नहीं आता है, हिंदी नहीं बनती है, यह सब करना ही नहीं है, options देखो, उसके according कीजिए, हाँ जी, 16th question को attempt कीजिए, तो देखो, question number 16, में सबसे पहले observe करो, options, शुरुवात या तो A से है या C से, अब दू sentences को read करोगे, वही से पता लग जाएगा, कि कहां से शुरुवात है, next, अच्छा, A को देखा, next, अब मैं आपको starting, मतलब कितनी बारी में चीज बता चूक है, next का मतलब क्या होता है, अगला, sequence में next, तो अगर कोई पहले चीज है, उसी के बाद तो next आएगा, तो आप इसको cut करो, C से शुरुवात है, देखा, अब सी रिलेट या तो B से करे या, फिर A से करेगा, तो A को देखा, next step, step by step from this, from the shallow waters, you are gradually divided to dive in safe areas, okay, B को हमने read किया, this dry lesson is followed by wearing the gear and then entering shallow waters, अच्छा, outside water ही तो dry हुआ, और पहले dry, उसके बाद shallow, उसके बाद safe areas, तो C, B, A, यह आपका बनेगा, हां जी, तो this will be the correct answer, समझ में आया, ठीक है, तो देखो, dry lesson पहले बहार सिखाएंगे, उसके बाद safe areas और उसके बाद actual में आप dive कर सकते हो, समझ में आया, यही chronology रहती है, 17th question आपके सामने है, answer बताईए, 17th question, आप अपने according approach कीजिए, झालो, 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 यह आपके सामने है, बाद आपके से बादाएंगे, चलो देखो 17th question में सबसे पहले आपको options ही observe करने हैं या तो A या तो B या तो C possibility B की maximum है फिर भी we'll check हां जी तो देखो B को पहले read कर लो an American research study has found that vitamin A intake can lower risk of skin cancer हां जी introduction की बात है फिर भी A को देखा की A के sources बताए गए है C को हमने देखा it suggest it में क्या पहले कुछ चीज तो हूँ तो इन दो options को cut कर दीजी अब B आपका या तो A से relate करेगा या D से A को हम read कर चुके BD को देखा this study has been published in JAMA dermatology तो देखो पहले नाम है उसके बाद कहा पब्लिश की गई है तो this will be the correct answer हां जी this will be the correct answer dermatology क्या होता है comments में बता ना dermatology और कम से कम भी तीन ऐसे words जिसमें इस root word का use किया जाए जिसका मतलब मैं आपको बता देती है उस किन तो आप आप बता सकते हैं कि dermatology क्या होगा चलिए next video में मैं आपको वो तीन words बता दूँगी जिसमें इस root word का use किया जाते है question number 18 पे चलते हैं आप अपने according attempt कीजिए हां जी कि अपने आपको बता देती हैं आपको जाए कि अपको बता देती हैं आपको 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 बता देती हैं हाँ जी 18th question आपके सामने है क्या correct answer होना चाहिए options observe करो, relate करो देखो, options पर ध्यान देना A, C और D यही possibility है maximum C की है, but we'll check सबसे पहले आप लोग C को ही read करो, my first year as a doctor in UK is over and this is what I have learnt हाँ जी, possibility है, but देखते हैं, the most helpful thing you can do is to hold someone's hand when they most need it, okay इसकी भी possibility है, D को देखा, no matter what anyone tells you writing that urgent discharge summary is not the most important thing you'll do today हाँ जी, तो तीनों में ही अप confusion है आप 100% sure नहीं हो सकते हो, कोई दिक्कती बात नहीं है, यह वो sentences है, जिन में आपका अगर थोड़ा time लग भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे दो questions आएंगे, या 20 questions अगर में इन्स की बात की जाए तो, 20 में से अगर 2 में time लग रहा है 18 आप जल्दी कर पा रहे हो, तो उसको फिर easy कहा जाएगा, चलिए देखते हैं also, jotting down notes for your seniors on word rounds is probably not the most important thing, समझ में आया हाँ जी तो यह हुई पहली not important और यह हुई दूसरी not important तो B के बाद D आना चाहिए, हाँ जी, आपने अगर पेरिंग भी की है तो कैसे करोगे, B के बाद आपका आना चाहिए D, clear हुआ तो आप कौन से options को कट कर दो कौन से options को आप कट कर दोगे इसको कट कर दो हाँ जी इसको कट कर दीजे और इसको cut कर दीजिए, या तो ये, या तो ये, इसके according, अब बस आपको ये देखना है कि कौन से, my first year, this will be the correct answer, this will be the correct answer, चलो 19th पर चलते हैं, क्या होना चाहिए? 19th question आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए? 19th question आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए? 20th question आपके सामने होना चाहिए? options A, B और D, यही possibility है, बिलकुल, तो अब आप यहाँ पे ये चीज़ देखना, कि A को हमने रीड किया, one of the crocodiles was four feet long and almost six years old. अच्छा, यहाँ पे एक rule बनता है, क्या? unit से आपका rule है, कि अगर कोई numeral हो, उसके बाद कोई unit हो, उसके बाद चाहे adjective हो, चाहे nounों फरक नी बढ़ता, लेकिन ये unit हमेशा singular रहेगी. तो यहाँ पे years नहीं, year होना चाहिए, समझ में आया? हाँ जी, यहाँ पे आपका क्या होना चाहिए? year. आप देखो, किन क्रोकोडाइल की पहले कोई जिक्र तो होना चाहिए ना? हमने B को read किया, post this announcement, कौन सी announcement, कुछ तो पता हो, तो B को सबसे पहले cut कर दो, D को देखा, after the monsoon deluge, the forest department of Vadodara has so far rescued three crocodiles, which had swum into residential areas, उन में से एक, हाँ जी, D से शुरुवात होगी, और D आपका relate भी किस करेगा, A से, sorry, D आपका A से relate करेगा, उसके बाद ये announcement और उस announcement के बाद, तो this will be the correct answer, हाँ जी, this will be the correct answer, चलिए, question number 20th पे चलते हैं, बताए क्या answer होना चाहिए, question number 20th पे चलते हैं, क्या होना चाहिए? झालते हैं, क्या होना चाहिए? चलो, question number 20 देखू, A है, B और C, A से नहीं होगा, therefore, आपको पता है ये चीज़ देखते ही, cut करो, I believe that India as a country needs the happiness curriculum, okay, they are dejected lot and will definitely benefit from this curriculum, कौन सा? ये वाला happiness, तो B से शुरुआत है, C को cut करो, अब B आपका या तो D से relate करेगा, या फिर C से relate करेगा, C को हमने read कर लिए, D को देखा, it is really needed for the younger generation, अचाहिए, यहाँ पर देखना, it का मतलब क्या ये curriculum चाहिए? और younger generation की बात हो रही है, यहाँ पर कि they are a dejected lot, rejected का मतलब होता है, हताश, निराश, समझ में आया, तो B आपका अगर D से relate करेगा, तो this will be the correct answer, हाँ जी, समझ में आया, first will be the correct answer, तो देखो, इस तरीके से आपको questions को attempt करना है, अब ये जो questions थे, 20 questions थे, आपकी 11th September वाली shift के थे, 11th September 2019 में जो examination आपका हुआ है, mains का, CGL 2018 उनके questions थे, अब हम बढ़ेंगे 12th September के questions की तरफ, तो चाहे तो आप हर shift के according अपना score बता सकते हैं, चाहे overall, तो 20 questions हमने कर लिए हैं, आगे बढ़ते हैं 21st question की तरफ, 21st question आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, बता दीजिए, झाहिए, बता बता दीजिए, आपके सामने हैं, बता भता अपके सामने हैं, इता सकते हैं, inmostा खना parfois भदके सामने हैं, जापके साल यह हैं, जा हैं, जा जा हैं metat तरफ, लिजए, 21st question आपके सामने है अब लोग answer बता दीजिए अब ये question में ना students बहुत अदर generally confused रहते हैं चलिए कोई दिक्कत नहीं है हम solve करते हैं इसको A, B और C यही है there were some mangoes lying beside him कौन है भई नहीं पता, cut करो she looked at the mangoes lovingly कौन है, नहीं पता Romy was growing fast and was nearly always hungry हाँ जी, noun है, C से शुरुवात हो सकती है शुरुवात D से भी हो सकती थी, बट D options में नहीं है मतलब अगर noun के basis पे आप देखोगे तो C और D दोनों से possibility थी, बट C आपका options में D नहीं है, तो D को छोड़ो अब C आपका, या तो relate करेगा B से या फिर A से अब students को generally confusion रहते हैं कि इस Romy को वो girl समझ के she से relate कर देते हैं और बोलते हैं हम यह answer होना चाहिए, लेकिन आप ध्यान से observe करना, D को girl का name होगा, हाँ जी तो D के बाद ही कहीं न कहीं B आना चाहिए, समझ में आया D के बाद अगर B आएगा this will be the correct answer हाँ जी, this will be the correct answer समझ में आया, आगे बढ़ते हैं question number 22 की तरफ attempt करना 22 का बताओ चलिए, possibility है A, B और C हाँ जी, A, B, C यही possibility है चलिए, देखते हैं I caught a snake once, okay that well, कौन सा well नहीं पता B को cut कर दो I caught it by its tail किस की बाद हो रही है, snake की बाद हो रही है and dropped it in the old well इस well के बारे में that है, तो C आपका introduction है, यह answer हो जाएगा D को तो read करने की भी need नहीं बढ़ी और हमारे सामने answer visible है चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 23 पे आप तक आपको समझ आया होगा कि कैसे attempt करना है, ठीक है 23rd question आपके सामने है, attempt कीजिए आपके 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 आपक 23rd question 23rd question में क्या करेंगे न शुरुवात B और D 23rd question में पहले 101aka की बात होगी तब भी तो हवा वाओं की बात होगी तो भी आपका क्लियर कट इंटोड़क्शन हुआ अब भी रिलेट करेंगा डि से ये भी फिक्स्ड है अब इस में से देखना It was tossed high on the waves The helpless people aboard the ship Plunged into the sea हवा की वज़े से ही तो वो Toss किया जाएगा तो D के बाद आएगा A, D आपका relate करेगा A से तो this will be the correct answer हाँ जी समझ में आया This will be the correct answer चलिए आगे बढ़ते हैं Question number 24 आपके सामने है क्या answer होना चाहिए Question number 24 आपके सामने है Question number 24 आपके सामने है sommेर में आपके सामने है झालियो में अ क्यांने है क्या है Guide सामने है Commission % हां जी question number 24th की बात अगर की जाए तो देखना अगर प्लेस बात हो रही है तो बीच की बात होगी तो C आपका introduction हुआ अब C या तो A से relate करेगा या D से तो D को देखा We made sand castles with huge walls वी में कौन ये exciting children और में ठीक है तो C आपका A से relate कर रहा है this will be the correct answer this will be the correct answer चलो question number 25th का बताना की क्या answer होना चाहिए आप अपने according mark कर दीजिए फिर हम देखते हैं की correct है मतलब क्या answer correct होना चाहिए बताना की बा unicorn प्रृवच 0 हम पंपने बताना की बता बताना चाहिए झाल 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 देखो A और B दो ही possibility है Flying kites is an old sport This sport involves a lot of risk कौन सा flying kites तो A introduction है B को cut करो दो options आपके cut हो चुके है अब देखना या तो आपका जो A है वो relate करेगा B से या फिर D से B हमने रीट किया This sport involves a lot of risk D the igniter was quite popular during the days of the nawabs हाँ जी अब generally students क्या करते है A को B से relate कर देते हैं लेकिन आप ये चीज़ को observe करो क्योंकि risk है इसी वज़े से one has to be very cautious and skillful तो B आपका C से relate करेगा B के तुरंत बाद C आना चाहिए तो this will be the correct answer हाँ जी Third will be the correct answer चलो Question number 26th के according बताना क्या आना चाहिए Question number 26th के according क्या answer आना चाहिए First set के comparison में जो speed है वो थोड़ी सी fast की है क्योंकि अब 20 questions आपने बिल्कुल अच्छे से सीख लिए अब आप थोड़ा सा इस चीज़ को कर सकते हैं कि speed थोड़ा increase करो बागी के questions में last set और हम जल्दी से cover करेंगे 26th question में आपको करना क्या है अगेन options से आपको देखना है A और D A को देखा I learned to push Lily's wheelchair One afternoon I wheeled her to the park तो हर में कौन आ जाता है Lily तो A आपका introduction है इसको आप cut कर दीजिए तो A आपको देखना है relate किस से करेगा या तो B से या फिर D से I stopped the chair in front of the pond and watched Lily roll her eyes to see the ducks देखो पहले सीखा उसके बाद park लेके गया और pond के सामने chair रोक दी तो A आपका D से relate कर रहा है This will be the correct answer Option number 2 will be the correct answer चलो 27th का बताईए कि क्या होना चाहिए 27th question आपके सामने है क्या correct answer होना चाहिए झाहिए 2 क्या क्या है झाल झाल 27th question में देखना A, C और D A को रीड किया The officers are looking to reunite the dog with his honor A police officer on a motorcycle chased the dog Achi hua hua ran across California Since Francisco, Oakland, Bay Bridge यहाँ पे देखो इसकी बात हो रही है तभी तो police officers को catch करेंगे तो D आपका introduction है Cut कर दीजे बाकी दो options D आपका relate B से कर सकता है या फिर C से B को देखा था Eventually the police caught the G हुआ हुआ अब यहाँ पे आप देखना पहले पीछा करेंगे तभी तो पकड़ेंगे तो D आपका relate किसे करेंगा C से This will be the correct answer हाँ जी This will be the correct answer Question number 28 के according बता जीजे क्या answer होना चाहिए Question number 28 आपके सामने है क्या answer होना चाहिए हाँ जी Question number 28 के according बताईए कि क्या answer होना चाहिए क्या answer चाहिए 28th question आपका A से शुरू हो सकता है B से या फिर C से A को देखा If we drove 10 km along the road that branched off to the right we would reach Brahmapur Okay Aditya and I We may con Aditya and I So B आपका introduction है 2 options आप कट कर दीजिए बात करते हैं C की We had reached a point where the road bifurcated Now bifurcated By का मतलब क्या होता है 2 Bifurcate का मतलब हता है 2 हिस्सों में तूट जाना ठीक है तो इस टाइब से रोड एक बार इस तरफ चली गई इस तरफ चली गई तो यहां पर आप देखना B आपका relate किस से करेगा D से ही करेगा क्योंकि दोनों options में यह तो we were driving along NH40 अब पहले C आएगा या पहले A तेखो पहले आना चाहिए C उसके बाद A reason क्या है इस चीज़ का पहले रोड बाइफर केट होगी उसी के बाद तो आप right की तरफ जाओगे समझ में आया तो आपका correct answer हो जाएगा B, D, C, A This will be the correct answer हाँ जी This will be the correct answer Question number 28 आपके सामने है बताइए क्या answer होना चाहिए Question number 28 क्या answer होना चाहिए fiance बताओभ के साम अ क्या Auto सामने है हाढ फन्सक decॉचह उसंवद़ का है खरवाल अ जापके मान क्याने है थचर सकत तरह पीज़ के सामने है एण总भ देखो 29th question वे आपको करना के अगेन आप options अप्रोच कीजिए A, B और D यही possibility है A को read किया The other day we entered the city's only Jewish cemetery Okay possibility है A की possibility है B को देखा but then Again but से शुरू तो नहीं हो सकता ना Cut करो D को देखा although Jewish people have lived in India for generations They are one of the nation's tiniest minorities ठीक है A को देखो A की ज्यादा possibility है A को आपको नहीं भी लगता तो कोई दिकतनी है अब आप C को देखो We were astonished to discover how tiny it was किसकी बात हो रही है Cemetery की Cemetery क्या होता है Kabristan Where the dead are buried तो A के तुरंत बाद क्या आना चाहिए C आना चाहिए तो A के तुरंत बाद C A के तुरंत बाद C हाँ जी तो this will be the correct answer समझ में आया एक चीज़ और समझना entered देखो preposition की अगर बात की जाए तो दो चीज़े होती है एक होती है in और एक होती है into अब एक चीज़ तो सबको बता है दोनों का sense जो होता है वो make sense में है in आपका आता है static के लिए into आता है आपका motion के लिए ठीक है यह आता है आपका static के लिए यह आता है आपका motion के लिए जैसे की the students are sitting in the class ठीक है the cat jumped into the river तो static और motion enter के साथ क्या आना चाहिए in या into क्या यहाँ पे गल्त लिखा हुआ है पहला question इस question को answer करने से पहले मैं आपको एक चीज समझाती हूँ देखो कम के साथ क्या आता है कम के साथ आप in क्यूं लगाते हूँ into क्यूं नहीं लगाते reason यह है इस चीज का in आपका यहाँ पे किस की तरह act कर रहा है किस की तरह act कर रहा है adverb की तरह मैंने एक चीज पूछी come where where का मतलब क्या होता है where का answer आपको किस से मिलता है adverbs यहाँ पे proposition नहीं है adverb है और enter का मतलब क्या होता है enter का मतलब होता है come in तो जब इसके साथ already in है ही इस word में, तो इसके साथ in या into की need नहीं है, general sense में, matter क्या कर रहा है है आपे general sense, लेकिन जब भी abstract चीजों की बात होगी, जब भी abstract phenomena की बात होगी, वहाँ पे आप enter के साथ into का use करोगे, जैसे की, क्या हो जाता है, abstract में, they entered into a partnership, entered into an agreement, entered into pact, समझोते की अगर बात हो जाए, partnership की बात हो जाए, तो वहाँ पे आप enter के साथ into का use करोगे, otherwise need नहीं है, समझ में आया, यह concept important है, paper के point of view से, चलिए आगे बढ़ते हैं, question number 30 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, question number 30 आपके सामने है, आपके according बता दीजिए कि क्या answer होना चाहि question number 30 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, आपके सामने है, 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 आपके सामने हैं, आपके सामने हैं, आपके सामने हैं, आपके सा को भी आप सेम तरही के से अप्रोच करोगे A, B और D, ठीक है, तो A को देखे है, security cameras captured the whole incident, B को देखा, commuters in Virginia, USA got a shock when a deer entered a metro station, अब यहाँ पर भी आप देख लीजे, same example, ना in है ना in two है, ठीक है, तो B से शुरुआ आते साफ पता लग रहा है, हटाएं दो options को, अब B जो है, आप nobody knows how it made into the station, तो देखो, enter किया और किसी को idea नहीं है की कैसे, ठीक है, तो B आपका सीधा सीधा D से relate करेगा, this will be the correct answer, हाँ जी, आप आगे देख लीजे की, eventually ran away unharmed, और यह पूरा incident जो है, security cameras में है, correct logic बना, चलिए, question number 31st का बता दीजे की, क्या answer होना चाहिए, हाँ जी, question number 31st, आपके सामने है, आपके according क्या answer होना चाहिए, हाँ जी, question number 31st की बात करते है, B और C, दो ही possibilities है, B को read किया, she was by no means pleased with this unnecessary addition to her family, when he reached Calcutta, Fatigue met his aunt for the first time, हाँ जी, तो C से शुरुवात है, इसको cut करो, C या तो B से relate करेगा, या फिर A से relate करेगा, A को देखा, and taking this village land into their mind was terribly upsetting, तो यहाँ पे देखो, his aunt, और उनकी जो aunt थी, she was by no means pleased, वो खुश नहीं थी, तो C आपका B से relate कर रहा है, this will be the correct answer, चलिए, question number 32 का बताईए कि क्या होना चाहिए, question number 32 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, question number 32 या तो possibility है, A से या फिर D से या फिर C से, हाँ जी, A को देखा, she was a tall woman and she carried a large purse, okay, it was 11 o'clock at night and a woman was walking alone, समझ में आया, तो D, C से आपके शुरुआत हो रही है, and this will be the correct answer, चलिए, D को फिर बेरीट करके देख लो, अगर आपको doubt रहता है तो, it had a long strap, किसकी बात हो रही है, purse की, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 33 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, question number 33 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, आपके सामने हैं, आपके सामने हैं, आपके सामने हैं, देखो, शुरुआत पॉसिबल है, C से, B से, और D से, B को देखा, इन एक्सपेडिशुनर हैड लेफ्ट इट सिटिंग, ओन दी आइस, वाइल ही विजिटेड अरूकरी, तो, इट का क्या है, इस दी को देखा, इन अंटाक्टिका, टू पैंगुइन्स फाउंड अ वीडियो कैमरा, C से, शुरुआत है, दो अप्शन्स को कट करो, अब इसकी बात हो रहे हैं, क्योंने कैसे मिला, तो, C आपका डाइरेक्ट रिलेट करेगा, B से, इस विल बी दी करेक्ट आंसर, 34th question का बता दीजिए, क्या आंसर होना चाहिए, हाँ जी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, 1st question के comparatively, अब हम थोड़ा fast चल रहे हैं, उसका reason बस यह है, कि जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ोगे, speed improve होनी चाहिए, 20 questions मैंने बिल्कुल आपको आराम-ाराम से पढ़ा दीए, अब थोड़ा speed से 60 questions हम कवर करेंगे, चलिए, क्योंकि एक student के time से important कोई चीज होती नहीं है, चलो, 34th question आपके सामने बताएए, A, B, C, D, क्योंकि आपोगे, हां जी तो देखों, question number 34 की बात अगर की जाए तो A, C और B यही possibility है A को हमने read किया, due to the movie tourists started coming to the beach there, कहां की बात हो रही है हमें नहीं पता B में introduction होगा यह आप clearly देख सकते है Maya Bay in Thailand was in the media in 1999 when Hollywood arrived there to film the beach तो B से starting है अगर, तो हां जी आप इस option को cut कर दीजी इसको और इसको answer आपके सामने है this will be the correct answer अब इससे easy question sentence rearrangement में नहीं पूछा जा सकता है चलिए, 35th का बताईए 35th का बताईए चलो question की बात करते है या तो possibility B से है या C से है it was the fact end of the summer of summer, हां जी a strong wind began to blow and the rain came causing havoc all around ओकी दोनों में इस confusion है अब आप एक काम करो pairing करने की कुशिश करो one day however we had a cyclonic storm अच्छा, पहले storm आएगा उसी से तो havoc create होगा हां जी, समझदो इस बात को पहले आपका storm आएगा उसके बाद ही तो havoc create होगा तो D के तुरंत बाद C this will be the correct answer चलिए question number 36 ता आपके सामने है क्या answer होना चाहिए question number 36 ता आपके सामने है क्या answer होना चाहिए पंधने है खुनPad क्याроп drinking क्यांने है क्या आपके से आपके सामने है चलो, देखो 36th question में भी अगेन आपको same approach रखना है B, D और C, ठीक है बट से शुरू नहीं होगा, देखते ही सबसे पहले cut किया करो Flying kites is my favorite past time, okay It is really a thrilling exercise, क्या, flying kites ना, तो D से शुरूआत होगी D अब B से relate करें या C से But this past time is getting out of favor now हाँ जी, तो देखो, अब D आपका relate किसे कर रहा है D आपका C से relate करेंगा, इस चीज़ का reason यह है कि पहले आप यह बताएं कि कैसा experience उसके बाद ही तो करोगे कि अब out of favor हो रहा है, तो D जो है relate करेंगा आपका C से, this will be the correct answer This will be the correct answer, चलिए Question number 37 आपके सामने है, second set complete होने वाला है 20 question each set, first 20 question 11 September Next 20 question 12 September और उसके बाद next 20 आपके 13 September वाले questions हम solve कर रहे हैं तो second set बस complete होने वाला है, बताएं, 37th question आपके सामने है क्या answer होना चाहिए झेंगले चाहिए क्या सामने है क्या सामने हाँ झाल झाल चलो 37 में शुरुआत A है A से हो सकती है, B से हो सकती है या D से हो सकती है Mr. Adams was very proud of it and insisted on an inspection by everyone The vault was a small one but it had a new patented door The Elmore Bank had just put a new safe and vault D से शुरुआत होगी आपकी A को कट, ये बाकी options कट बस आपके सामने answer है 37 का क्या answer हो जाएगा? 4th one, correct चलो, आगे बढ़ते हैं question number 38 38 के बाद two more questions to go second set complete question number चलो, देखू, देखू on Saturday 10th, टाइफून लेकिमा made land fall in China's Jhejiang province हाँ जी अब इस प्रोविंस किसकी बात हो रही है? B इसकी तो A से शुरुआत है बाकी options को आप कट कर दीजी अब A relate भी किससे करेगा? B से या D से? More than 1 million people were evacuated from their homes पहले province रिलेट किया जाएगा उसके बाद ही evacuation की बात होगी ठीक है? तो A आपका relate करेगा B से this will be the correct answer clear हुआ भई? चलो, 39th question आपके सामने है बताइए क्या answer होना चाहिए? हाँ जी 39th question आपके सामने है क्या answer होना चाहिए? क्यांने है चलो, देखते हैं question को B और D यही possibilities है on Saturday an oil tanker in Tanjania lost control and overturned on a busy road okay possibility है at least 61 people died and 70 more were injured क्यों? इसकी वज़े से होगा न तो B में introduction है अब B आपका C से relate करेगा की A से around 150 people gathered near the tanker and some of them tried to siphon away some fuel okay after around 20 minutes of the crash the tanker caught fire and exploded अच्छा मुझे एक बात बताना अगर उसमें already fire लगी हुई है तो लोग उसके near थोड़ी न gathered होंगे समझ में आई बात तो B आपका सीधा सीधा relate करेगा C से तो this will be the correct answer हां जी this will be the correct answer अब लोग gathered हुए fuel लेके जाने की कोशिश कर रहे फिर explode होगा तब ही तो ये चीज होगी वरना oil tanker में 61 लोगों का क्या काम समझ में आया question number 40 last question of this set अभी सारे questions हम solve करेंगे अभी पहले 40 बताइए कि क्या होना चाहिए हां जी हां जी देखते हैं देखो क्या possibility है शुरुवात या तो आपकी हो सकती है A से या फर B से A को देखा and I was your earning अब and से तो शुरुवात नहीं होगी न तो A को आप कट कर दीजिए B से ही जो है starting possible है either this or this अब B आपका या तो C या तो D B को देखा It was 20 years ago at that time I was living in Paris I had a tiny apartment in Latin Quarter overlooking a cemetery ठीक है तो B आपका सीधा relate करेगा C से तो this will be the correct answer हां जी option number 2 will be the correct answer तो यह आपके हुए 40 questions दो सेट हम complete कर चुके हैं 11th September and 12th September एक सेट बागी है 30th September वाला वो भी अभी solve करेंगे अब आप मुझे यह बताएए जैसे जैसे हमने 40 questions जैसे अब complete किये तो आपका score जो है improve हो रहा है धीरे धीरे और आपका confidence बढ़ रहा है अपने चीज नोटिस की होगी करना क्या है at the end of the session आप सभी अपना score definitely बताना कि 60 में से आप लोग कितना score कर पाए या फिर आप चाहे तो इस वीडियो को 20-20-20 के sets में 3 parts में attempt कर लो कोई दिक्कत की बात नहीं है either way this will be very helpful चलिए आगे बढ़ते हैं question number 41 पे चलते हैं हम क्या होना चाहिए question number 41 आपके सामने है क्या answer होना चाहिए अब last के 20 questions देखो पहले 20 questions हमने पूरा time लगा के attempt के फिर 20 questions थोड़ा speed बढ़ाई अब ये जो 20 questions हम बहुत ही जल्दी से cover कर लेंगे चलिए आपके सामने question है क्या होना चाहिए आप मुझे बता दीजिए क्या answer होना चाहिए चलो 41st question आपके सामने है क्या होना चाहिए देखो possibility क्या है A B और D A को read किया It requires continuous learning and sacrifices OK What हमें नहीं पता B को देखा To raise well-behaved and responsible children one should be willing to invest a considerable amount of time, patience and energy possibility है D को देखा There is no doubt that parenting is among the most difficult and demanding tasks in the world हां जी तो देखना possibility सबसे ज्यादा किसमे है D में Parenting की बात हो रही है उसके बाद ये चीज़ बताई गई है अब D आपका हां जी D से अगर शुरुआत हो रही है तो बस This will be the correct answer हां जी This will be the correct answer चलो Question number 40 second की बात करते हैं बताना क्या answer होना चाहिए Question number 40 second बताना क्या बताना क्या है 42nd question आप observe करना ध्यान से देखो Possibility है A C और D Haan जी Possibility A, C और D A को देखा She started the Udaipur based organization Sikshantar To create a space for self-directed learning Called unschooling Haan जी आप सीधा सीधा इस देख सकते हैं Introduction के chances हैं बिल्कुल C देखना Nidhi Jain अच्छा अब यहाँ पे देख लो आप She किस के लिए होगा? Nidhi के लिए तो Nidhi Jain Has been an unschooling parent For over two decades तो C में Fix हो गया की introduction है यह cut कर दीजिए C अब relate करेगा या तो B से या फर A से Haan जी B को देखा It also recognizes अब यह देखो C आप हमने A को read किया है C आपका directly relate किसे कर रहा है A से तो this will be the correct answer Haan जी B से क्यों नहीं करेगा जैसे हमने पढ़ा It also पहले मुझे यह तो बताईए कि एक चीज तो यह organize करे उसके बाद ही तो कोई दूसरी चीज अभी तो सिरफ इसने यह बताया है कि unschooling parent उसके बाद क्या? यह चीज समझ में आया? यह organization और यह क्या करती है समझ में आया? चलो Second will be the correct answer Question number 43rd आपके सामने है Question number 43rd आपके सामने है क्या answer होना चाहिए? चलो 43rd question बताईए देखो possibility है या तो B या तो C B को देखा Williams who is said to be one of the first to fly aboard Boeing Starliner spacecraft in November 2019 was introduced at the festival by former NASA astronaut Mike Massimino C को देखा on September 22nd 2018 NASA astronaut Sunita Williams a veteran of two long duration space flights talked to families and space enthusiasts about the space travel अच्छा मुझे बता न full name किसमे है? इसमे कि इसमें obvious सी बात है C से शुरुआत होगी B को कट कर दो C आपका या तो B से रिलेट करेगा या फिर D से B को आपने रीड किया ही हुआ है हाँ जी B को आपने रीड किया है D को रीड करेंगे She was speaking at the Intrepid Air, Sea and Space Museum during the recent Space and Science Festival तो देखो C आपका रिलेट कहां पे करेगा? यहां पे Family से बात्चित कहां होगी? यहां पे तो C आपका D से अगर रिलेट करेगा तो 3rd will be the correct answer हाँ जी 3rd will be the correct answer Question number 44th पे चलते हैं बताइए क्या होना चाहिए Question number 44th क्या answer होना चाहिए? Speed increase इस वज़े से किये जैसा कि आपको Starting में ही बोला था कि जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे Speed increase होगी First 20 question हमने बहुत आराम से किये Next 20 आराम से अभी 20 हम cover करेंगे थोड़ा speedily 44th question का answer क्या होना चाहिए? बताइए क्या होना चाहिए? Attempt कीजिए आप अपने recording फिर मैं explain करती हूँ कि क्या correct order होना चाहिए? तो ध्यान से देखना इस चीज को relate आपका शुरुआत किससे हो सकती है? A, B और C यही options है हांजे अब देखना new ideas on marketing were brainstormed and all the members agreed to try them fought with OK upon their return from an off-site camp Ravi and Sunil decided to hold a meeting name किसमे है? introduction अब B आपका या तो relate करेगा C से या D से As soon as everyone assembled the meeting which lasted for 4 hours began its purpose was to replace some of the old ways of marketing used by company with new ones हांजे आप देख सकते हैं B आपका relate किसे कर रहा है directly? B आपका directly relate कर रहा है C से हां जी उन्होंने decide कि वो meeting को hold करेंगे और जैसे ही सब लोग इखटा हुए meeting जो कि 4 घंटे तक चली शुरू होगी तो B आपका C से अगर relate करेगा this will be the correct answer अब meeting जो शुरू हुई है उसी के purpose की बारे में तो बताया जाएगा चली question number 45 पे चलते हैं क्या answer होना चाहिए question number 45 आपके सामने है क्या answer होना चाहिए हांजी क्या answer होना चाहिए चलो देखो relate शुरूआत किससे होगी A, B, C, D बस आपको अभी यह देखना है कि शुरूआत किससे हो सकती है introduction किस में है और आपके सामने आपका answer होगा चली देखते है some used car में have been involved in accidents or salvaged and rebuilt before buying a used car it's important to know everything there is to know about it ज्यादा possibility है if the car engine is clean it's a good sign but still ask for a test drive it is therefore D से तो नहीं होगी ठीक है तो अब आपने तीन sentences में देखा कि यह introductory sentence है this will be the correct answer हां जी this will be the correct answer बट फिर भी अगर आपको doubt है तो एक चीज़ देख ले न भाई देखो it is therefore very important to examine the car's injury for any fluid leaks अगर सही है तो भी test drive के लिए जाओ तो D C ऐसे relate होगा चलो आगे रेखते हैं question number 46 question question number 46 क्या option correct होना चाहिए आपके according अगर आपके लेकर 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 है हां जी झाल झाल चलो देखो या तो शुरुआत हो सकती है A से या तो B से या तो D से यही possibility है देखते हैं इसका मतलब क्या होता है B तो यससे शुरुआत तो शुरुआत की possibility तो नहीं है कट करो It is possible to retrain your brain to have a sound sleep भंजी possibility है Start by regulating the times you go to bend and get up भंजी B से शुरुआत होनी चाहिए और B आपका relate किसे करेगा B आपका relate करेगा D से कि भी possible है brain को train किया जा सके कि sound sleep के लिए सबसे पहला क्या है time को आप regulate करो तो B आपका D से relate करेगा third will be the correct answer 47th question आपके सामने है क्या होना चाहिए correct answer attempt कीजिए minimum छाहिए जर्फ क्या है क्या हो प्रो पुरू झाल झाल देखूँ चार सेंटेंसे है ओप्शन के अकॉर्डिंग देखते हैं या तो B या तो C The boy saw that pillar was getting crowded with nails and realized his mistake C को देखा Father wanted to inculcate a sense of responsibility in his careless son हंजी इस son की बात हो रही है चलिए तो C में introduction है कट कर दीजी अब C आपका या तो relate करेगा A से या relate करेगा D से clear हुआ A को देखा So he told his son that for every careless act of his he would hammer a nail into a wooden pillar in their house and for every positive act he would pull out one nail तो यहाँ पे देखिए C ऐसा करना चाहता था इसलिए ऐसा कहा C आपका सीधा सीधा relate कर रहा है A से First will be the correct answer हाँ जी First will be the correct answer चलो 48th question आपके सामने है क्या होना चाहिए correct answer बता दीजीए क्या है चलो 48th question possibility A से है C से और D A से है स्टार्टिंग में देखो There is a story about an ancient Indian sage who was called ugly names by a passerby C को देखा He finally, he korn और finally से तो फिर शुरुवात तो नहीं हो सकती है Cut करो The sage, korn ये तो introduction है A में अब A आपका C से relate करेगा या फिर D से relate करेगा तो देखो The sage listened unperturbed, undisturbed till the man ran out of the words तो यहाँ पर देखिए A आपका directly relate किसे कर रहा है D से चलो, तो this will be the correct answer Question number 49 आपके सामने है 49 9 बताएए कि answer होना चाहिए 5 बताएए चलो, यहाएए झाल झाल देखो, possibility है C और D, read किया, even today Charlie is widely regarded, अच्छा, यहाँ पर देखो, even today Charlie, और यहाँ पर देखो Charlie Chaplin, तो पूरा नेम, फुल नेम जिसमें वह वह introduction होता है, D से, introduction है, अब D आपका या तो relate करेगा B से या फिर A से, तो देखो, Charlie Chaplin was born on April 16, 1889 in London and named after his father, a British Music Hall entertainer, He spent his early childhood with his mother, birth और उसके बाद early childhood की बात हो रही है, तो D आपका relate करेगा B से, this will be the correct answer, हाँ जी, 49th का correct answer हो जाएगा, first one, 50th question आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए? तो ति마ने है, तुfen के, क्याने है, तुक है, तो देह का powार है, 10th कि देख।, छुर्षे यापके से, तो लापके से, इस आपके महीं अदर होता है, तो रही है, झार का झारिए? तो दॉत देखो possibility है A से, B से या फिर D से over the past week the state has been pounded by intense rainfall thus transforming the July deficit to surplus किस state की बात हो रही है अगर आप ध्यान से देखोगी तो this is the state ठीक है तो B से आपका जो है introduction होना चाहिए this is the correct answer दो sentences read की हमारे सामने answer है clear हुआ चलिए आगी बढ़ते हैं question number 51st पे क्या answer होना चाहिए बदाइए question number 51st आपके according क्या answer होना चाहिए आपके अवाइए आपके पढ़ते हैं हांजी टेखो possibility A और B options को हमने notice किया A और B A को देखा in the study researchers found that kids who experienced their growth spurt late had lower than average bone density in young adulthood B को देखा teens who hit puberty late may end up with weaker bones a new study finds अच्छा एक चीज समझ ना हांजी this or this A और B introduction आपका किस में है इस में इस study की बात हो रही है और इस study में ये चीज डिस्क्राइब रही है तो B से introduction है और B आपका relate भी किस से करेगा A से करेगा क्योंकि ये चीज और फिर इस में detail तो this will be the correct answer हंजी this will be the correct answer चलिए 50 second question आपके सामने है क्या correct answer होना चाहिए चलो 50 second question आपके सामने है क्या answer होना चाहिए क्याता हुंष कि ये तूह झीज ये लिजय है टूह कैंटा चाहिए क्यार फूह क्या झीजई तुशने है क्या से जाँ है झाफ़ दूट ए छिर एल झाट पार दलीग शीज़ पॉसिबिलिटी है A, C, D A को रीड किया Having cancer is often one of the most stressful experiences in a person's life C को रीड किया The groups are gaining popularity these days as they allow volunteers to talk with those who are living with cancer D को रीड किया But अब आपको पता है But से तो शुरुवात हो नहीं सकती है तो cut करो A और C हाँ जी Introduction किसमें है Clearly आपका जो introduction है वो A में है तो options cut अब A आपका relate या तो C से करेगा या फिल D से करेगा हाँ जी तो हमने third sentence C को रीड किया था Groups are gaining popularity these days as they allow volunteers to talk with those who are living with cancer But these days there are support groups that help patients cope with the emotional aspects of cancer by providing an opportunity to share feelings and challenges they face with others हाँ जी तो A आपका सीधा सीधा relate करेगा D से third will be the correct answer Next question आपके सामने है बताए क्या correct answer होना चाहिए 53 53 53rd question आपके सामने है बताए क्या होगा correct answer correct order pa प्रेख क्या आपके सामने है प्रेख के सामने है तो 53rd question आपके सामने है क्या होना चाहिए? correct answer, बताइए चलो, देखो possibility है A और C, A को देखा spoon दी brownie batter into the prepared pan and bake for 30-40 minutes, okay to make chocolate chip brownies mix together melted butter, brown sugar and white sugar using a wooden spoon और hand mixture, हां जी introduction किस में है introduction है आपका C में अब C आपका relate या तो A से करेगा या फिर D से करेगा हां जी, C आपका relate या तो D से करेगा या फिर A से करेगा D को हमने देखा next stir in flour and salt and mix until flour is incorporated and then add some chocolate chip, हां जी, C आपका relate करेगा D से ये चीज से जो बनता है उसको बोलते हैं better जो base बनता है हां जी, उसको बोलते हैं better तो C आपका relate करेगा D से second will be the correct option next question आपके सामने है attempt कीजी और बताइए कि क्या answer होगा हां लूम जूं आपका जाल हाँ जी तो question number 54 आपके सामने है आपके according क्या answer होना चाहिए आपके सामने है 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 देखो, possibility है B से, C से और D से B को देखा once, Tenali Raman wanted to visit the Kali temple on the outskirts of the city and pray, okay It was quite dark by the time Tenali reached, अचाहे, यहाँ पे देखो, introduction किसमें होना चाहिए? हाँ जी, introduction किसमें है, full name किसमें है, B में, तो chances हैं, introduction आपका होना चाहिए, B में D को देखा फर B Raman, who was desired to see mother Kali in all her glory, looked at her from left to right and right to left and could not control his happiness तो B में आपका introduction है, बागी दो options को cut कर दीजिए B आपका relate करेगा आप या तो C से या तो A से हाँ जी तो B, जैसे हमने option C को read किया, B आपका relate कर रहा है C को, कि it was quite dark जब तक वो temple पहुँचा, तो this will be the correct answer हाँ जी, second option will be the correct answer question number 55th आपके सामने है set हमारा complete होने वाले 60 questions इसके बाद 5 more questions to go चले बताईए 55th question का answer क्या होना चाहिए से जी बताए 55th आपके सामने याज़ये दो आपके सामने है युचा आपके सामने है झाल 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 B को देखा तो देखना equation what will be the correct answer? झाल possibility है B और C यही से starting हो सकती है when you have them right and keep practicing, you are sure to bake some of the yummiest cakes, okay? success in life is just like baking a cake that requires many things, हाँ जी, possibility C से, देखते हैं अब C आपका relate या तो D से करेगा या A से, firstly, unless you have the right ingredients and recipe, it is not going to work, C आपका relate करेगा सीधा सीधा D से, ठीक है? यहाँ पे देखो, ingredients must therefore be of finest, quality पहले उनका जिक्र होगा, उसके बाद quality की बात होगी, चले 57 पे चलते हैं, बताये क्या answer हो नचा ये, हांची झो झोओले जी, हांची देखो, possibility है A and D, हांजी, possibility है A and D, read, read किया, though everything was on the up and up for Holzman, yet something wasn't quite right, Okay, Holzman, a well-known chef, हांजी, D से, D में introduction है, cut करो, D अब B से relate करेगा या फिर A से, A हम read कर चुके है, पहले D को देखते है, A well-known chef started his career at the age of 15 when the prodigy began cooking under Eric Rippert at the iconic New York restaurant Le Bernardin, ठीक है, यहाँ पर देखा, B को हमने read किया, At 19, he enrolled in the Culinary Institute of America before heading to the West Coast to cook for such well-esteemed restaurant as Paladin, Napa and Aqua, हांजी, तो देखो, D आपका relate किसे कर रहा है, B से, ठीक है, तो this will be the correct answer, Question number 57, 58, question number 58, बताइए क्या answer होना चाहिए झाले झाल झाल हां जी तो देखो possibility है या तो शुरुआत होगी B से या फिल D से Hair loss can be traced to an increase in internal DHT and collagen production ठीक है When too much collagen lines the interior of the follicles It narrows the pores, decreases blood flow and slowly strangle your hair to death अब मुझे बताईए introduction किस में हो सकता है B और D हां जी Clearly introduction है B में B अब relate किस से करेगा या तो A से या D से D को हम read कर चुके हैं A को देखते है according to hair loss experts excess DHT drastically increases collagen production into the hair follicle हां जी Clearly B आपका relate कर रहा है A से तो this will be the correct answer चलिए Question number 59 आपके सामने हैं बताईए क्या होना चाहिए चलिए झाईए Question number 59 आपके सामने है, देखो possibility है, या तो A, या तो C, या तो D, हाँ जी, जैसा कि मैं आपको शुरू से बताती आई हूं, maximum है C, but we'll read all, it was called, take ownership program and it worked, what, we don't know, My colleagues and I felt and behaved like owners because we actually were okay, I once worked for a large bank that gave stock options to all of its employees, हाँ जी, D में आपका जो है, introduction है, clear हुआ, तो this will be the correct option, इसमें इन दो options की need ही नहीं पड़ी, this will be the correct answer, चलो, question number 68 आपके सामने है, क्या होना चाहिए, question number 68 आपके सामने है, क्या answer होना चाहिए, directly check करना है options को, B, C और D, देखो, full form, जहाँ पे भी आपको abbreviation की full form मिल जाए, वहीं से possibility होती है, यह दो options, या तो A, या फिर D, यहीं से जो है, शुरुआत हो सकती है, बट A option में ही नहीं है, तो D से जो है starting होगी, अब D आपका relate या तो A से कर सकता है, या फिर C से कर सकता है, clear हुआ, तो D को देखते हैं, public sector banks across the country will soon have standard operating hours as per a recent move, this move is part of the government's reform agenda, कौन सी move, यह वाली है, तो D आपका clearly relate कर रहा है, A से this will be the correct answer, हंजी, तो 60 questions हमने attempt किये, जो means थे 11, 12 और 13 सेप्टेंबर को, each shift के 20 questions, तो आप सभी मुझे बताएंगे कि आपका क्या score रहा है out of 60, clear हुआ, यह सारे questions बहुत ही ज्यादा important है, CGL 19 के perspective से, CHSL 19 की perspective से, clear हुआ, चलिए, जो भी students, SSE की किसी भी examination को target करके चल रहे हैं, Unacademy Plus एक ऐसा platform है, जहाँ पे आपको एक ही plan में multiple educators के courses मिल जाएंगे, maths हो, English और general awareness हो, या reasoning, सभी के सभी subjects के, सभी best educators के courses आपको मिल जाएंगे, एक ही plan में, अगर आपकी live classes मिस भी हो जाती हैं, attention नहीं लेनी, आप आराम से class recording भी देख सकते हैं, हंची, CGL 2019 और CHSL 2019 के experience के लिए, especially जो batches चल रहे हैं, यह सारे batches आपको मिल जाएंगे, एक ही plan में, 1 year का plan अगर आप purchase करते हो, तो पढ़ जाएगा करीब 4800 रुपीज का, 6 months का अगर आप plan purchase करते हो, तो पढ़ जाएगा करीब 3800 रुपीज का, इस price पे अगर आपको plan purchase करना है, तो discount code यूज करना होगा, PMYT, clear हुआ, हाँ जी, इन plans के साथ साथ आपको latest pattern पे mock test मिलेंगे, class test, class PDF, doubt clearing session, यह सारी चीज़े मिलेंगे, कि किसी भी चीज के लिए कुछ भी आपको अलग से pay करने की need नहीं है, कैसे लेना है अन Academy app पे जाओ, plus section में जाओ, SSA exams को choose करो, अपना plan चूज करो, और यहाँ पे आपको code एंटर करना है, PMYT, और आपको discount मिल जाएगा, one year का plan best रहेगा, एक तो इसमें maximum discount मिलता है, दूसर किसी के लाब आप किसी भी और examination को target करके चल रहे हैं, और या कोई भी और आप plan purchase करना चाहते हैं, तो भी आपको same discount code का use करना है, for the maximum discount, code है PMYT code लगाओगे, तभी discount मिलेगा, हाँ जी, मिलते हैं अब next video में, चले, take care Hey guys, good evening, क्या हाल चाल आप सबके भई, कैसे हैं आप सब, देखो, good evening, क्या हाल चाल आप सबके भई, आज की class में हम करने वाले हैं sentence rearrangement, ओके, इसे को commonly आप जानते हो, पाराजंबल्स के नेम से या फिर PQRS, ठीक है? SSE में Pre में और Mains में दोनों में ही बहुत ज्यादा important है, CGL ले लो, CHSR ले लो, CPO ले लो, सभी में बहुत ज्यादा important है ये, तो आज हम सीखेंगे sentence rearrangement आप किस तरीके से attempt कर सकते हो, जो भी students online है, फटा-फट से मुझे respond करो पहले तो, जो भी students online है, respond करो, मैंने आपको बता रख है कि daily आप 178 का time fix रखो, बढ़ जो कल आपकी class है, वो होगी 177 बजे, ठीक है? कल के जो आपकी class होनी है, वो है आपकी 177 बजे, हलो पायल, दूसरी चीज ये, कि कोई भी आपको doubt लगे, कोई भी ऐसा topic आपको लगे कि मैं आपको कराऊं, तो किसी भी वीडियो के जो भी मेरे session से उन में, किसी भी वीडियो के नीचे, आप comment कर दीजिए, मैं वो topic जो है, करा दूँगी, कोई किसी भी particular topic में आपको problem हो, कल ध्यान रखला सवा साथ बज़े class है, हम करने वाले हैं voices, फिर हम करेंगे narration, voices और narration आपको पताए, pre और means दोनों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, CGL 18 के अगर बात की जाए, तो दो voices के questions आए थे, हर set में, हो सकता है, अगली बार एक voices का और एक narration से आजाए, कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, और means में तो आपको पताए, voices और narration बहुत ज़्यादा important है, session स्टार्ट करते हैं, given below are four jumbled sentences, select the option that gives their correct order, आपको वो option select करना है, जो कि उनका correct order देता है, फटा-फट से question को observe करो, और मुझे बताओ कि क्या answer होना चाहिए, सबसे पहले options देखो, या तो आपका जो sentence में structure है, या तो वो D से start हो सकता है, या फिर वो start हो सकता है A से, क्योंकि दो option D और दो option A है, तो B और C से start तो नहीं हो सकता, तो आपको पहले A और D ही पढ़ने और देखना है कि कौन से पार्ट में introduction है, तो A sentence को हमने पढ़ा, the cafe's owner says, he is interested in conservation and hopes customers will realize the animals are worth saving even though they often have a bad reputation, ठीक है, फिर हमने D पढ़ा, this cafe which has just opened in Tokyo is not for faint-hearted, आपको clearly दिख रहा है कि D जो option है, उसमें introduction दिया गया है, ठीक है, अगर इस cafe के बाद ही तो cafe owner की बात होगी, तो आपको पता है sentence को जो correction है, यह तो नहीं हो सकता, या तो यह option होगा है यह, दो option सीधा सीधा कट चुके हैं, clear हुआ, तो अब देखो, या तो D आपका relate करेगा B से या फिर C से, अब आप पढ़ो बाकी के sentences, जब यह कह रहा है कि यह जो cafe है, यह faint-hearted, कमजोर दिलवालों के लिए नहीं है, क्यों नहीं है, here you sip your drink, in the company of 35 snakes, okay, ठीक है, फिर दूसरा देखा, none of them are venomous, meaning customers can get up close and personal with the reptiles, अब यहाँ पे देखो, D आपका relate कर रहा है C पे, क्यों, क्योंकि कमजोर दिलवालों के लिए नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप coffee पीते हो, 35 snakes के साथ, तो D ने अगर C से relate किया, तो यह आपका correct answer हुआ, समझ में आया, method भी समझ में आया, साथ-साथ, बताओ clear हुआ बई, कि किस तरीके से approach करना है, ऐसा नहीं कि पहले चारो options, चारो sentences को पढ़ो, options के according आपको solve करना है, next question पे आगे बढ़ते हैं, देखो, again आपके सामने, या तो sentence आपका A से शुरू होगा, या फिर C से शुरू होगा, clear हुआ, अब देखते हैं, read करते हैं, the elephant tasks were tracked from the Democratic Republic of Congo for two months, ठीक है, फिर हमने read किया, see, four tons of ivory with a market value of dollar six million, it was an impressive haul, ठीक है, तो A और C, अब आपको पता है, कि introduction की अगर बात की जाए, तो कौन से पार्ट में दिख रहा है, बताओ, introduction की अगर बात की जाए, तो कौन से पार्ट में दिख रहा है, नहीं समझ में आ रहा, कोई दिक It's the biggest seizure in the country's history, कौन सा seizure, ये वाला seizure, जो dollar six million का हुआ है, तो C के बाद आएगा B, C के बाद आना चाहिए, B, इतना clear हुआ, अब C के बाद B, कितने sentences में, इसमें तो नहीं है, ठीक है, आपके पास तीन sentences ऐसे हैं, जिसमें C के बाद B है, और C के तुरंत बाद B, कितनों में है, सिरफ एक ही में है, ये हुजाएगा correct answer, clear हुआ, हाँ जी बताइए, clear हुआ, इस तरीके से relate करके चलना है आपको, next आगे बढ़ते हैं, An estimated 70% of this plastic, आप देखो, या तो आपका sentence A से शुरू है, या C से, हमने A को पड़ा, this plastic which enters the sea sinks, यानि जो plastic C में फैंका जाता है, उसका 70% जो है, sink हो जाता है, अब भही कौन सा plastic, बात ओर ये कौन से plastic की, तो A से तो शुरू हो नहीं सकता है, sentence आपका शुरू होगा C से, तो दो आपका शुरू होगा, तो किस से बनेगा, C से बनेगा, C किस से रिलेट करेगा, या तो D से करेगा, फिर A से पढ़ते हैं C को पहले तो, 8 million tons of plastic ends up in the world's oceans every year, causing damage to fragile ecosystem, ठीक है, अब देखो, आप पढ़ो D, and much of it is not biodegradable, A को हमने पढ़ा कि 70%, अब ये कह रहा है, कि 8 millions का 70% sink हो जाता है, C आपका direct relate कर रहा है, A से तो answer हो जाएगा, this one, clear हुआ, B sentence को तो आपको read करने की भी need नी पड़ी, और आपके सामने answer आ गया है, और आप practice करोगे, तो ये आप बात्र 5 से 10 second में आप इस चीज़ को solve कर सकते हो, clear हुआ भई, attempt करो, बताओ मुझे कि समझ में आ रहा है या नहीं, और ये exam के आई हुए question है, ऐसा नहीं है कि normally मैं कोई भी easy questions आपके सामने रख रही हूँ, exam में पूछे गए हैं, चलो next question का answer आप लोग मुझे बताओगे, fourth आपके सामने है, मुझे फटा-फट से answer बताओ, फटा-फट से मुझे answer बता दीजी कि क्या होना चाहिए, and, and से कभी भी sentence मतब शुरू नहीं हो सकता, कोई भी paragraph and से शुरू नहीं होगा, और a से तो वैसे भी options में नहीं है, या तो b से शुरू होगा, या फिर c से, या फिर d से, तो मुझे बताओ कि क्या answer होना चाहिए, देखो, मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, दो options आपके किसे start हो रहे हैं, b से, तो 90% possibility है, 90% possibility है कि जो sentence है, वो b से शुरू होगा, 90%, 10% हो सकता है, c या b से भी से भी शुरू हो जाए, बत 90% है b से, तो सबसे पहले आप b को ही read करो, क्या इसमें introduction है, तो around 4 billion people in the world live in physically water scars area, scars मतलब कमी, तो 4 billion जो लोग है वो ऐसी जगे पे रहते हैं जापे पानी की कमी है, ठीक है, possibility है, कोई दिक्कत नहीं है, अब आओ relate करने पे, a को पढ़ो, and 844 million don't have access to clean water close to home according to latest report by WaterAid, कह रहा है कि, इतने million, 4 billion तो भारते जापानी की कमी है, और इतने million लोगों को तो clean water, मतलब घर के पास clean water की access ही नहीं है, समझ में आई यह चीज, तो आपका b जो है, वो सीधा सीधा relate कर रहा है, a से, b अगर a से relate कर रहा है, तो कितने options ऐसे हैं, जहाँ पर b direct a से relate कर रहा हूँ, a की option है, answer आपके सामने है, समझ में आया, ना हमने c को read किया है, ना हमने d को read किया, दो sentences को read करके answer हमें मिल गया है, आपको बस थोड़ा सा relate करना आना चाहिए, ठीक है, b आपका a से relate करेगा, पायल, थोड़ा सा ध्यान से समझू, next पर बढ़ते हैं, फिफ्ट आपके सामने है, attempt करो question और बताओ मुझे, attempt करो और बताओ कि क्या answer होना चाहिए, हाँ जी, सभी attempt करो, अच्छा question number भी डाल देना साथ में था कि पता लगे, अब देखो, या तो sentence शुरू होगा a से, या फिर शुरू होगा c से, read करो mango, the so-called king of fruits is something of a national obsession in India, okay, c को आपने read किया it, अब it क्या है आपका, it pronoun का use हो रहा है, अगर pronoun है, तो उससे पहले कोई ना कोई noun तो होगी, जिसको ये it refer करे, तो c से तो sentence शुरू होने से रहा, तो ये दो option तो पहले से ही बाहार, 100% surety ये आपको की sentence आपका शुरू होने बाला है, a से, समझ में आया, अगर a से शुरू हो रहा है, आप देखो, a या तो d से relate करेगा, a d से ही relate करेगा, क्योंकि दोनों option में डी है, तो देखो, 2017 brought to be a good year for mango lovers, ठीक है, clear है, अब फिर तुम b को rate करो, there was a bumper crop of mangoes in different states, और c को हमने relate किया, it resulted in price coming down and sales going up, अब तुम एक बात बताओ, अगर bumper crop होगी, तो ही तो price कम होंगे, तो b आपका relate करेगा c से, तो a d b c, किस में है, first option में है, समझ में आया, बहुत बढ़िया, आकाश very good, तो ये छोटी-छोटी चीज़े हैं, जैसे c को देखते ही, हमने sentence नहीं पढ़ा पूरा, सिरफ it को देखके, ये अंदाज है लगा दिया, कि pronoun है, तो पहले कोई ना कोई noun होगा, तो grammar की basic knowledge जरूरी है, reading comprehension को solve करने के लिए, passage भी हम solve करेंगे, close test का एक session हमने किया, आज हमने sentence रिया arrangement किया, आगे हम passage भी solve करेंगे, और passage में आपको mains की कराऊंगी direct, तो फिर आप देखोगे, कि इतना भी difficult नहीं है, जितना आप लोग इसको problematic समझते हो, sound नहीं आ रहा है, किसी और को भी problem हो रही है क्या, six question आपके सामने है, हाँ जी, six question आपके सामने है, मुझे बताओ कि क्या answer होना चाहिए, थोड़ा read कर लिया करो, या तो शुरू होगा B से, या फिर शुरू होगा A से, इतनी बात है, हाँ जी, clear हुआ या तो B से शुरू होगा, या फिर शुरू होगा A से, तो देखो, A को read करो, around 600 million of them, of them, किनका भाई, तो A से तो शुरू होने से रहा, तो ये तो option तो बाहर, sentence आपका शुरू हो रहा है B से, बत्तब ये जो paragraph है, ये शुरू होगा B से, clear हुआ, तो देखो, India is suffering from the worst water crisis, with 1 billion people living in water scarcity, अब A को तो उनने पहले ही पढ़ लिया, कि 1 billion अगर water की कमी वाले जगों पे रह रहे हैं, और उनमें से 600 million, उनमें से 600 million, जहां पे extreme water stress है, तो B आपका direct relate कर गया है, A से, अगर B direct A से relate कर गया, तो ये option भी बाहर, correct answer हो जाएगा, this one, दो option को हमने touch भी नहीं किया, और आपके सामने correct answer आ गया है, दो options को हमने, देखा भी नहीं, रीड भी नहीं किया, और आपके सामने correct answer आ चुका है, B, A, D, C, clear हूँ, अब ही next question पर बढ़ते हैं, 7th question आपके सामने है, फटा-फट से sentences को पढ़ो, और मुझे बताओ कि क्या होना चाहिए, sentence, मतलब को जो paragraph शुरू होने की possibility है, या तो B से है, या फिर A से है, या फिर D से है, या तो B से है, या फिर A से है, या फिर D से है, और दो options में B given है, तो 90% chance है, 90% की जो शुरूवात है, वो B से होगी, बट कोई नहीं हम अच्छे से solve करेंगे, तो देखो, सबसे पहले B को read करो, तो Lunar New Year of the Pig begin on 5th February, ठीक है, एको हमने पढ़ा है, चायना, thousands of people celebrated it, what, महीं पता, तो कोई noun होना चाहिए, तो A से तो शुरू होगा नहीं, D को read करो, some performance re-enacted historical ceremonies, historical ceremonies कहां पे re-enact करोगे, इस festival में न, ठीक है, तो sentence आपका शुरू, जो paragraph शुरू होगा, वो B से होगा, यह option भी बहार हो जाता है, B direct A से relate करेगा, या फिर D से relate करेगा, clear है, तो हमने A को पढ़ा, कि in China, thousands of people celebrated it, किसको इस festival को, जो कि 5th February को शुरू हुआ है, तो B आपका direct relate कर गया, A से correct answer आपके सामने है, first one, first option correct हो जाएगा, हाँ जी पाया, सही बताया, बिल्कुल सही है आकाश, ठीक है, तो इसी तरीके से, आपको सभी questions को approach करना है, next question पर बढ़ते हैं, seven questions हम कर चुके हैं, अभी तक सब में हमने same approach रख है, कि options को cut करो, कि क्या नहीं हो सकता, क्या होगा तो बाद की बात है, चलो, आगे बढ़ते हैं, eight question आपके सामने, मुझे फटा-फटा अंसर बताओ, और ऐसे question number 7 में डाग दिया करो, please पहले नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पर बात और यह eight की, अब चाइना की बात नहीं है, सुनो मेरी बात, में चाइना नहीं है, में वो फेस्टिवल है, पूरा डिस्क्रिप्शन फेस्टिवल के बारे में है, पूरा डिस्क्रिप्शन चाइना के बारे में नहीं है, समझ रहो अगर दिवाली की बात होगी, तो पहले आप यह तो बताओगे, ना कि कब celebrate की जाती है, कहां celebrate, पूरा दिवाली में रहेगी, ना कि इंडिया, समझ दो मेरी बात. Eighth question आपके सामने है, बस ये कुछ conceptions ही दूर करने हैं, या तो A से शुरूर होगा, या C से, या फिर D से, तीनी possibility हैं. तो सबसे पहले C को पढ़ो, the USA consists of 50 states including Alaska and Hawaii, ठीक है, A को रीड किया, it, A से तो शुरू होने से रहा, it is one, it का मतलब what, ये प्रोनाउन A से पहले कोई तो नाउन हो, जिसको ये रेफर करें, तो A से तो शुरू नहीं होगा, D को हमने पढ़ा, the United States of America, आप मेरी बात को ध्यान से सुनना, पहले आपके full form आती है, उसके बाद abbreviation यूज की जाती है, तो sentence जो है, आपका D से start होगा, और अगर sentence D से start है, तो आपके सामने answer है, आपको दूसरा कुछ मतलब पढ़ने की जूरत नहीं है, बहुत बढ़िया, हाँ जी, अरे बहुत helpful रहेगा, आकाश, ये CGL 18 के pre के questions है, और बोलो, CGL 18 का जो pre हुआ था, TCS नहीं conduct कराया था, उसी के questions है, 8 का D answer होगा पायल, थोड़ा सा ध्यान से चीज़ों को समझो, आपको मैंने एक चीज़ बताई है, पहले full form आएगी, उसके बाद ही तो abbreviation आएगी, तो C और D में confusion है, तो 100% D से शुरुवात होगी, A तो race से पहले ही बार होगा, क्योंकि इट आचुका है, इट प्रोनाउंस से पहले, कोई तो नाउन होना चीज़, इसको ये refer करेगा, तो A तो बाहर, C और D में competition था, तो C में तो USA दे रखा है, इसकी full form किसमें, given at D में, समझ में आया? बिल्कुल सही आकाश, very good, चलो, next पे आओ, ninth question आपके सामने है, मुझे फटा-फट से answer बता दो, again, या तो A, या तो B, या तो D, इन तीनों में से शुरू होगा, तो बताइए, क्या, किस से शुरू होना चाहिए? बताइए, किस से शुरू होगा, चलो, फटा-फट से attempt करो, और बताओ मुझे, ninth question आपके सामने है, हां जी, सभी attempt करो question और बताओ कि क्या answer होना चाहिए? सभी से correct answer चाहिए, eight questions हम already कर चुके हैं, तो अभी मुझे सभी का correct answer भी चाहिए? ठीक है, आप लोगों ने answer किया है, देखते हैं, चेक करेंगे, देखो, या तो B से या फिर A से या फिर D से, तो सबसे पहले क्या करो, B को read करो, क्योंकि B दो options में है, aircraft manufacturer Boeing has grounded the entire global fleet of its 737 MAX aircraft, ठीक है, सब कुछ इसमें नया नया सा है, कि बही introduction कोई pronoun का use नहीं किया गया है, ठीक है, एक हो देखो, the move follows last week's fatal Ethiopian airline crash, कौन सी move, नहीं पता, कौन सी move, समझ रहे हो, तो A से तो शुरू होने से रहा, अब बात करते हैं, कि that was, what was, that again pronoun है, demonstrative pronoun है, इससे पहले कोई चीज तो ऐसी होनी जाए, जिसको एक point out कर रहा हो, तो B भी बाहर, तो B से ही start होने वाला है sentence, मतब जो पहरा ग्राप है, वो B से start होगा, इतना तो clear है, अब B आपका या तो C से relate करेगा, या फिर B आपका A से relate करेगा, A हम पहले read कर चुकेगी, अगर इसने सारी अपनी fleet को ground कर दिया है, तो ऐसा क्यों किया, भाई, last week जो Ethiopian airline का crash हुआ था, उसकी वज़े से B अगर A से relate कर रहा है, direct answer आपके साम नहीं है, clear हुआ भाई, तो correct answer था M E, आपका, हाँ जी, समझ में आया कि किस तरीके से चीजों को देखना है, इसके बाद देख लो, अगर आपको लगता है कि मैं इतने में नहीं समझ में आया, तो आप D को read करो, जैसे हमने यह option है, अब check कर लो, कि A के बाद D जचरा मतलब उससे relate कर रहा है कि नहीं, that was the second time in five months की यह crash हो, पहली बार कहा, यहाँ पर, मतलब second time, यह चीज, यह कौन सा वाला था, second time था, समझ में आया भई? चलो, आगे बढ़ते हैं, 10th आपके सामने अब question है, मुझे 10th का answer बताओ, 10th question आपके सामने है, बताए, क्या answer होना चाहिए? सभी का answer चाहिए मुझे? question नमबर भी डाल दिया करो, साथ साथ में? तो देखो, या तो B से, या फिर D से, या फिर A से, इनी में तीन possibility है, C से तो start होई नहीं रहा है, सबसे पहले हम B को read करेंगे, the United States of America holds a dominant position in the world because of its high economic development, ठीक है, सारा introduction है, A से start नहीं होगा, क्योंकि it pronoun का use आचुका है, D से भी नहीं होगा, again it का use आचुका है, तो आपको पता है, B से start होने वाला है sentence, अब B या तो आपका A से relate कर सकता है, या फुर C से relate कर सकता है, तो देखो, it has been a leading producer in both industrial and agricultural goods, तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, USA की बात हो रही है न, समझदो यह चीज़को, यहाँ पे जो बात हो रही है, किसकी USA की हो रही है, क्यों मों dominant position को hold करता है, क्योंकि दोनों ही जगया पे वो leading producer है, तो B आपका अगर direct A से relate करेगा, तो answer आपके सामने है, clear हुआ भई, अगर B direct आपका A से relate करेगा, तो answer आपके सामने है, बहुत बढ़ी आकाश, very good पायल, हाँ जी, correct है, अनुराग, very good, हाँ जी, am I, बिल्कुल सही, बहुत correct है, अबिल आश, very good, आगे बढ़ो 11th question, मुझे सबका correct answer चाहिए इसमें, एक चीज़ और कि कोई भी question या कोई भी topic particular आपको लगता है कि इसमें difficulty है, या आप चाहते हो कि मैं वो topic कराऊ, तो ये जो video इसके comment section में post कर देना, कोई भी topic ऐसा लगे कि नहीं समझ में आ रहा है, टिपिकल है, जैसे हमने कल possessive case of noun किया था, तो grammar का, cab का, कोई भी चीज़ आपको लगे कि solve कराई जानी चाहिए, 11th question आपके सामने है, देखो, या तो A से शुरू हो सकता है, या फिर C से शुरू हो सकता है, clear हुआ, दो ही possibilities है, what can we do to avoid anger and provocation, ठेक है, देखते हैं, फिर हमने C को read किया, तो society is full of people who think and act differently, A से भी possibility है, and C से भी possibility है, आप दोनों में से किसी भी चीज़ को निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं इस question में, तो हम अराम से फूरा solve करेंगे, एक एक चीज़ relate करके चलेंगे, अब आपने B को पड़ा, anger and tension are prevalent due to conflicts arising out of these differences, कौन से differences? ये, इन्होंने जहां पर ये बताया है, कि जो लोग है, हूँ सोचते अलग है, काम अलग करते हैं, और इनी differences की वजह से anger and tension generate होती है, तो C आपका सीधा सीधा B से relate कर रहा है, clear हूँ, C अगर B से relate कर रहा है, तो कितने options हैं, जिसमें C के तुरंट बाद भी है, ये option बाहर, ये option बाहर, आपके सामने दो option निकल के सामने आईए, चलो आगे देखते हैं कि एक इससे relate करेगा, ये इसने इस question का answer दिया है, कि anger और provocation को avoid कैसे कर सकते हैं, अभी negative experiences को आप positive में turn कर दो, ये चीज़ तो हमारे हाथ में है, तो A ने relate किया D से, तो D से relate कितने options में कर रहा है, ये दोनों condition कहां satisfy हो रही है, D option में, समझ में आया, तो ये हो जाएगा आपका correct answer, बहुत बढ़िया जाया, very good, अभी लाशा, हांजी पायल, सही बताया है, clear हुआ भई, हांजी जाया, C, B, A, D हो जाएगा answer, एक एक चीज, जहांपे हमको एक sentence पढ़के answer मिला है, हमने वो question भी किये हैं, जहांपे चारो sentences पढ़ने पढ़ें, वो question भी हमने solve किये हैं, चलो, 12th question आपके सामने है, मुझे फटा-फट से answer बता दीजिए, survival of the fittest, Darwin की theory थी, उसी पे based हमारा ये, theory थी, तो उसी पे based जो एक question है, या तो A से शुरू है, या तो B से शुरू है, दो ही possibility हैं, C और D से शुरू नहीं है, read करेंगे, दोनों sentences को, देखो, only the fittest preachers can survive, while competing for food, ठीक है, B को हमने read किया, why do some species survive, and others become extinct, तो यहां पर ही introduction वाला question है, बट अगेन हम दोनों में से किसी भी part को, जो है, ignore करके नहीं चल सकते, A से भी, B से भी, अब हम individually relate करेंगे, this was the question, that Darwin asked himself, कौन सा question, ये वाला question, ठीक है, कौन सा question, Darwin ने कुछ से पूछा, कि क्यों कुछ species survive कर जाती है, बाकि extinct हो जाती है, तो जो B है, B ने direct relate किया D से, B से कितने options में relate कर रहा है, दो ही options में या तो ही आगे बढ़ते हैं, His answer was that there is ceaseless struggle for life among all creatures, अब question करने के बाद ही तो वो person answer करेगा, तो यहाँ पे C और ये उसका correct answer है, survival of the fittest, समझ में आया, तो ये आपका answer हो जाएगा B, 12th का answer है B, B, D, C, ये correct है अनुराग, very good अन्मोल, बहुत बढ़ी है आकाश, हाँ जी, M, E, एमी, एक सेट, answer B, D, A, C होगा, A, D, वाला नहीं होगा, अब घिलाशा correct है, हाँ जी, जया, समझ में आ रहा है, अब मुझे ये बताओ कि questions easy लग रहे हैं कि difficult लग रहे हैं, और ये easy वाले questions, अगर आपको, easy लग रहे हैं, अगर आपको question easy लग रहे हैं तो level questions का नहीं होता, आपकी preparation का होता है, यानि आपने preparation को सही direction दी हुई है, चलो next question पर आगे बढ़ते हैं, next question करते है, solve, 13 आपके सामने है, मुझे फटा-फट से answer बता दू थैंक यू, अदित्यो, आप सभी को सेम चीज मैं बोलूंगी बार-बार, कि कोई भी topic आपको लगता है, पूरी grammar, पूरी vocab में से कोई भी topic आपको लगता है, कि मैं इस topic में particular problem है, वीडियो के comment section में post कर देना, अपकमिंग sessions में वो doubts को लिया जाएगा, जैसे आपका daily class ही होती है, 7-8 का time fix है बट कल हमारी class है, 7-7 बजे जिसमें हम voice करने वाले हैं, pre और mince, CGL, CHSL, CPO सभी में important हैं, चलो, 13 देखते हैं, या तो A से शुरू होगा या फिर D से, दू ही possibility हैं हमारे सामने, तीसरा तो कोई case नहीं है, A को देखो, it was very unusual as boys were not supposed to be out of school at this later, what was very unusual, मुझे ये बताओ कि क्या आजीत था, तो A से तो शुरू हो नहीं से रहा, तो आपके जो unusual चीज थी वो यही थी, D आपका direct relate कर रहा है, A से, तो B और C को देखने की भी नीड नी पड़ी, आपके सामने question का answer आ गया, DA, BC, बहुत बढ़िया अन्मूल, correct है, silver, बहुत बढ़िया, All the very best, अजित्या, All the very best, हाँ जी समझ में आया, तो आपका answer हो जाएगा, DA, BC भी बहुत बढ़िया, All the very best जाया, अच्छे से exam attempt करना, एक चीज़ exam attempt करते समय, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है, आपने जो पढ़ा है, वो आप अच्छे से attempt कर दो, में यह focus रखना चाहिए, कि भी जो चीज़ हम पढ़ चुके हैं, वो गलत ना हो, अगर कोई चीज़ ऐसी आजाए, कि आपको नहीं आती, अब obviously आप exam के लिए prepare कर रहे हो, तो आपने एक बारी नज़र से सारी चीज़ है निकाली होंगी, फिर भी अगर कोई चीज़ ऐसी आजाते हैं, कि आपको नहीं आ रही, तो आप यह मत सूचना है, कि सिरफ आपको नहीं आ रही, वो चीज़ अगर बिल्कुल ही नहीं है, तो फिर वो सभी के लिए नहीं होगी, नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलो 14 देखो, या तो आपका सेंटेंस ए से या फिर सी से या फिर बी से, ये दूँ ही पॉसिबिलिटीज है, जहां से सेंटेंस आपका स्टार्ट होगा, तो देखो, मुझे आप लोग बताईए कि कहा से सेंटेंस शुरू होने वाला है, चलो, अटेंट कर लिया होगा सभी ने, सॉल करते हैं, देखो, ओकी, ठीक है, या तो आपका A से, या फिर C से, या फिर B से जो है सेंटेंस शुरू होने वाला है, हम A को रीड करते हैं, तो ब्रेन इस एक्टिव तू, दूरिंग स्लीप, सेंडिंग मेसेजिस फॉर दी हर्ट तो बीट रेगियोलर्ली, ठीक है, ओके, हावेवर, B से तो शुरूवात होगी नहीं, हावेवर से कभी भी सेंटेंस की जो है शुरूवात नहीं हो सकती है, तो B तो हमने पहले ही कैंसल कर दिया, अब बात करते हैं C की, आपके बात की बात है, पहले तो इसने यहीं बताया है कि हम जो वन थर्ड टाइम अपना सोने में बिता देते हैं, तो कहने का मतलब क्या है, आपका सेंटेंस जो है वो शुरू होगा, C से तो यह दो अप्शन सी अंसर हो सकते हैं, यह भी कैंसल, यह भी कैंसल, तो C या तो अब A से रिलेट करेगा, या फिर C आपका B से रिलेट करेगा, दो ही पॉसिबिलिटीज हैं, हाँ जी, समझ में आया है, तो आपके पास दो ही पॉसिबिलिटीज हैं, बी को रिड करो, हावेवर, दो बॉड़ी यूटिलाइज़ दा स्लिपिंग टायम एफेक्टिवली, कि देखो, वन थार्ड हम सोने में यूज करते हैं, लेकिन उसको भी बॉड़ी अच्छे से यूटिलाइज करती हैं, तो C अगर डारेक्ट B से रिलेट कर रहा है, तो थ 15 देखो, 15 का अंसर बताईे, 15 का अंसर बताओ, 15 का फटा-फट से मुझे अंसर बताओ दो classes हैं दो classes हैं जिसमें complete हो जाता है और अगर आपको एक ही class में पूरा देखना है फिर प्रत्योगिता मंतरा चैनल पर आप देख सकते हैं उसमें एक ही वीडियो में सारे rules हैं अगर आप इसी चैनल पर देखोगे तो आपको दो classes मिल जाएंगी चलो 15 तेखते हैं या तो sentence शुरू होगा B से या फिर C से या फिर D से B, C और D तीन ही possibilities हैं आपके सामने A से तो शुरू होगा नहीं दूसरी बात यह कि A जो है शुरू हो रहा है but से तो but से तो वैसे भी कोई paragraph शुरू नहीं हो सकता है अब बात कर लेते हैं बाखी options की तो मैंने आपको एक चीज और सिखाई है पहले read करते है options फिर देखेंगे the nationalists now begin to openly criticize the policies of British now अब उनोंने शुरू कर दिया है पहले नहीं किया था समझ रहो ना ना पर यह focus गया कि अब शुरू कर दिया है तो B से तो जो है शुरू आत नहीं हो सकती है बात करते हैं C कि the freedom movement changed this situation what situation? कौन से situation को change किया है यह हमें नहीं पता तो C से भी शुरू नहीं हो सकती है और यह जीज मैंने आपको पहले ही सिखाई थी कि अगर A की options है मतलब A की जिसे D से ही अगर दो options है तो 90% chance है शुरूवात D से ही हो तो D को हमने read किया Under colonial rule, the people had lived in fear of the British government and did not agree with many of the decisions that they took ठीक है अब यहां पर यह कह रहा है कि उस ताइम पर तो fear में रहते थे और बहुत सारे decisions जो थे उसे agree नहीं करते थे clear हुआ अब D आपका relate किससे करेगा या तो A से कर सकता है या फिर B से कर सकता है but they face grave danger if they try to criticize these decisions ठीक है तो C आपका relate कर रहा है D आपका relate कर रहा है एसे कैसे कि वो agree तो नहीं करते थे लेकिन criticize भी नहीं करते थे क्योंकि अगर criticize किया तो उनको grave danger का grave danger face करना पड़ता था तो correct answer आपके सामने है D A C B clear हुआ भई D A C B D A C B बहुत बढ़िया very good हंजी जया correct अभी लाशा D A B C होगा okay 13th repeat कर दूँगी चलो clear हुआ 13th एक बारी देख लेते हैं देखो या तो आपका sentence A से शुरू हो सकता है या फिर D से A से नहीं होगा क्योंकि it की बात हो रही है ठीक है तो sentence जो है वो शुरू तो होगा D से इतनी तो चीज clear है अब D से D या तो A से relate करेगा या फिर D relate करेगा B से तो D को हमने पढ़ा Mr. Oliver The school teacher saw a lonely boy sitting on a rope weeping soundlessly it was very unusual as boys were not supposed to be out of school at this late hour तो कहने का क्या मतलब है कि उन्होंने जब एक बच्चे को अकेले रोते हुए देखा तो वो चीज unusual थी क्योंकि boys को तो late allowed ही नहीं है बहाद तो जो D है वो आपका सीधा सीधा relate कर गया है A से तो answer आपका क्या हो जाएगा D A C B समझ में आया D B से relate भी करेगा अब B को तुम रेड कर लो he moved closer to the boy in anger so that he could recognize the miscreant and punish him कब कब क्लोज मूँव करेंगे जब वो देखेंगे फिर उनको यह चीज लगेगा कि allowed ही नहीं है उसके बाद ही तो close मूँव करेंगे समझ में आया भई तो यह आपके questions थे बागी हम करेंगे next session में again आपको कोई भी doubt हो कोई भी topic आपको लगे कि मुझे करायना चाहिए तो आप उसको comment section में post कर देना कल आपका session है सवा साथ बजी अगर आप किसी भी competitive exam की तयारी कर रहे है अनकाडमी की learning app को install करें अपना exam चूज करें और इसके बाद get subscription पर करने के बाद आपको referral code की जगए discount code एंटर करना है PMYT यह discount code एंटर करते हैं आपको maximum discount मिल जाएगा और यह discount code पूरे अनकाडमी पर valid है भला है यह आप UPC, SSE, Bank, CDS, NDA, State, PSE, UGC, IIT, NEET